नमस्कार दोस्तों, प्रकृति की बनाई ये धरती गोल, हमारी माँ की बनाई हुई रोटी गोल, गप्पे वाले के गोल गप्पे गोल, और उसके अलावा कभी-कभी दुनिया की बातें भी गोल गोल। और ये जो गोल है ये बेसिकली हमारे आसपास केवल यहाँ कविता में नहीं या कहने में नहीं बल्कि हर जगह पे दिखता है। Circles यानी गोला एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है हमारे जीवन का, और हमारे जीवन की बहुत सारी चीज़ें इसकी वजह से बहुत अच्छी हो जाती हैं, इजी टू यूज हो जाती हैं। लेकिन circles केवल शेप्स तक या फिर चीज़ों तक सीमित नहीं है, ये ज्योमेट्री का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके पार्ट्स, इसकी प्रॉपर्टीज, इसके दूसरे लाइन सेगमेंट्स या फिर लाइंस या फिर दूसरे ऑब्जेक्ट्स के साथ जो रिलेशंस हैं वो पूरा एक अध्ययन का इंपॉर्टेंट पार्ट है। और आज हम पढ़ने वाले हैं ऐसी circles के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जहां पे हम देखने वाले हैं circles और लाइंस के बीच में दोस्ती यारी कैसी चलती है। नमस्कार, स्वागत है आपका Magnet Brains पे। मैं हूं आपका maths mentor Rahul. Good morning, good afternoon, good evening, whenever you are enjoying this session students. आपको अच्छे से पता है Magnet Brains आपका एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का, इनफैक्ट उसके बियॉन्ड तक का एजुकेशन मिलता है एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आप यहाँ पे न सिर्फ बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं, न सिर्फ स्कूल एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं, बल्कि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स अर्थात प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे NTSC, Olympiad, NEET, JEE, competitive exams for banks, SSC, इन सब की तैयारी कर सकते हैं बिना कुछ भी हमें पैसा दिए, बिना कुछ भी हमें पे किए। आप हमारे सारे लेक्चर्स, सारे वीडियोस एक्सेस कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से या फिर हमारी वेबसाइट से या फिर हमारे ऐप से। अगेन वेबसाइट और ऐप को भी यूज़ करने का कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, निःशुल्क है। वहाँ पर आप कितने भी लेक्चर्स, कितने भी सेशन, कितनी भी बार देखिए, कितने भी दिनों तक देखिए, आपको कुछ भी पे नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि हमारा सिर्फ एक ही सपना है, भारत का हर वो बच्चा जो पढ़ना चाहता है, जीवन में आगे बढ़ना चाहता है, उसकी इस आगे बढ़ने की जो राह है उसमें Magnet Brains थोड़ा सा उसे सपोर्ट कर सके, सहयोग कर सके और उन्हें जल्दी सक्सेस दिला सके अपने बेस्ट कंट्रीब्यूशन के थ्रू। चलिए, अच्छी अच्छी बातें हो गई तो एक अच्छा अच्छा काम भी कर दो, नीचे एक लाइक का बटन उसे प्रेस कर दो, क्योंकि हमारे लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन तो वही है। जितने ज़्यादा लाइक्स एंड शेयर मिलते हैं उतने इंपॉर्टेंट हो जाते हैं फिर हमारे लिए आगे बढ़ते जाना और नित नए कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाते जाना। चलिए, क्लास 10th का एक इंपॉर्टेंट Chapter सर्कल जिसको हम आज ध्यान से पढ़ने वाले हैं, उसमें हम देख रहे हैं इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ऑफ टेंजेंट्स, जिसमें हम टेंजेंट्स के बारे में काफी डिटेल में समझ चुके हैं हमारे पिछले सेशन में। अगर आपने वो सेशन नहीं देखा है तो अगर आपने वो सेशन नहीं देखा है तो क्या कीजिएगा सर, नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रीवियस Video का लिंक दिया गया है, प्रीवियस Video का, जाके क्लिक कीजिए और वो देख के आइए। फिर नेक्स्ट में मैं मिल ही जाऊंगा यहाँ पे वापस, तो मैं तो कहीं नहीं जा रहा हूँ। आप बस अगर वो सेशन देख लेंगे तो आपका कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जो है वो बढ़िया हो जाएगा, एकदम चकाचक।
साफ सुथरा हो जाएगा दिमाग में और फिर यहाँ पे आप आसानी से पढ़ सकते हैं। क्योंकि कॉन्सेप्ट वीक होंगे और फिर उसके बिना ही सवाल जवाब करने लग जाओगे तो फिर सवाल जवाब में गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे अगर टायर में हवा कम हो और गाड़ी चलाई जाएगी तो फिर टायर के फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक वैसे ही, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि गाड़ी चलेगी नहीं, चल तो सकती है कम हवा में, लेकिन कहाँ पे टायर को ज़्यादा नुकसान हो जाए, कहाँ वो फट जाए, इसकी गारंटी नहीं है। ठीक वैसे ही बिना कॉन्सेप्ट को समझे सीधे अगर आप एक्सरसाइज पे कूद जाएंगे तो दिक्कत हो सकती है। चलो अब यहां देखो exercise 10.1, इसके पहले कॉन्सेप्ट हम पढ़ चुके हैं। सेशन कहाँ देखना है, नीचे प्रीवियस Video में मैं एक बार दोबारा बता रहा हूं। और आ जाते हैं हमारे पहले सवाल की ओर। How many tangents can a circle have. जैसे ही मैंने ये सर्कल पढ़ना खत्म किया, मुझे आपके अंतर मन से दो आवाजें आई। मतलब बेसिकली कुछ विद्यार्थियों के मन से एक तरह की आवाज आई, दूसरों की तरफ से दूसरी तरीके की आवाज आई, और वो आवाज थी कुछ इन दोनों के रूप में। कुछ लोगों ने कहा होगा इसका जवाब होगा वन, ठीक है। कुछ लोगों ने कहा होगा इसका जवाब है इनफाइनाइट। अब इसके अलावा इनफाइनाइट मतलब बेसिकली सर साधारण भाषा में कहें तो, साधारण भाषा में कहें तो बहुत सारी, बहुत सारी, ठीक है, बहुत सारी मतलब जिन्हें आप गिन नहीं सकते इतनी सारी, ठीक है। लेकिन कुछ लोगों का जवाब आया होगा वन, हिंदी में लिख दूं तो एक। अब सवाल यह है क्या दोनों जवाब सही हैं? बिल्कुल नहीं, दोनों में से एक जवाब सही है, एक जवाब गलत है। अब कौन सा सही कौन सा गलत हम वो भी समझेंगे। दूसरा, जो व्यक्ति गलत जवाब दे रहा है उसने कहां पे कॉन्सेप्ट को गलत समझ लिया, हम वो भी क्लैरिफाई करेंगे। आपको डरने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। देखिए अगर हम इसको चित्र के माध्यम समझने का प्रयास करें तो मान लीजिए ये है हमारा सर्कल, गोला। अब आपको इस पे बनानी है टेंजेंट, ठीक है, बना के दिखाओ सर। यहां पे अगर हम देखेंगे तो मेरे को तो एक टेंजेंट यहां दिख रही है, ठीक है, पर आप में से कुछ लोगों ने एक टेंजेंट यहां बनाई होगी, वो भी ठीक होगी, मतलब अगर टच हो रही है तो ठीक है। किसी ने एक टेंजेंट इस तरफ बना दी होगी, किसी ने लगे हाथ नीचे बना दी होगी। अब सवाल ये है कि सर अभी तो हमको कह रहे थे एक टेंजेंट, यहां आपने आपने एक ही सर्कल पे चार बना दी, चार क्या मैं यहां पे चार हजार बना सकता हूं, एक इस तरफ से बना दूंगा, ये देखो ये तो सेकंड जैसा बन गया, एक इस तरफ से बन जाएगी, इस तरफ से बन जाएगी, इस तरफ से बन जाएगी, कहीं से भी बन सकती है। तो एक सर्कल पे एक नहीं बल्कि बहुत सारी टेंजेंट्स बन सकती हैं। तो यहां पे फिर हमारा जवाब क्या होगा? हमारा जवाब होगा कि एक सर्कल पे बहुत सारी टेंजेंट बन सकती है, मतलब यहाँ पे जो वन वाला जवाब है जिसको रेड से लिखा गया था वह जवाब गलत है। तो वन नहीं होंगी बल्कि इनफाइनाइट टेंजेंट्स होती हैं। तो सर जिन लोगों ने वन लिखा है उनसे त्रुटि कहां हुई, गलती कहां हुई? तो गलती यहां हुई मेरे भाई कि आपने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा है कि एक सर्कल में, ठीक है, एक टेंजेंट होती है, बिल्कुल ठीक पढ़ा, लेकिन आपने वो सेंटेंस को पूरा नहीं पढ़ा, आपने कॉन्सेप्ट को पूरा नहीं समझा। वो कॉन्सेप्ट कहता है कि हाँ बिल्कुल एक सर्कल पे एक ही टेंजेंट होती है, लेकिन एट अ पॉइंट, मतलब एक पॉइंट पे एक टेंजेंट, ठीक है, मतलब जैसे एक सीट पे एक व्यक्ति, अब एक सीट पे एक व्यक्ति बैठेगा और अगर बस में सत्तर सीटें हैं तो क्या बस में एक ही व्यक्ति जाएगा? नहीं सर, सत्तर व्यक्ति जा सकते हैं। ठीक वैसे ही एक सर्कल के एक पॉइंट पे एक टेंजेंट, अब एक सर्कल में कितने पॉइंट? सर एक सर्कल में गिनने जाएंगे तो सर्कल का तो डेफिनेशन ही कहता है कि it is a collection of points, तो हम कैसे बोल दें कि आप किस पॉइंट की चर्चा कर रहे हैं? तो जब पॉइंट तय नहीं है, पॉइंट की संख्या तय नहीं है, तो टेंजेंट की संख्या कैसे तय हो जाएगी? तो वह जवाब जो कहता है कि एक सर्कल में एक ही टेंजेंट होती है वह गलत है, क्योंकि आपने उस एक पॉइंट के बारे में कहा जहां पे आप जिसको आप कंसिडर कर रहे हैं। मतलब फॉर एग्जांपल अगर कोई आपसे पूछे, मैं अगर स्क्रीन क्लियर करके बताऊं, अगर कोई आपसे पूछे कि इस सर्कल में, ठीक है, इस सर्कल में इस पॉइंट पे कितनी टेंजेंट होंगी, तब आपका जवाब क्या होगा? एक। ठीक है, पूरी बस में किसी एक सीट पे कितना व्यक्ति बैठ सकता है? एक ही व्यक्ति बैठ सकता है। परंतु पूरी बस में कितने व्यक्ति बैठ सकते हैं इसके साथ जितनी सीट्स होंगी उतने। ठीक वैसे ही इस पर्टिकुलर पॉइंट को मैं कंसिडर करूं तो इस पॉइंट पे तो एक ही होगा, ठीक है, एक ही सर्कल पे एक ही पॉइंट पे एक ही टेंजेंट, लेकिन पूरे सर्कल पे बहुत सारे पॉइंट्स यानी बहुत सारी टेंजेंट्स, तो हमारा जवाब क्या होगा? इनफाइनाइट होगा। क्या आपको ये समझ में आया? कहीं कोई आपत्ति तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। अब आ जाते हैं इनके फिल इन द ब्लैंक्स पे, जहां पे हमें बहुत सारे सवालों के जवाब देने हैं, ठीक है। A tangent to a circle intersects it in dash point या फिर पॉइंट्स। टेंजेंट की परिभाषा कहती है कि tangent to a circle intersects it in only one point, तभी तो यूनिक है, तो आप क्या लिखोगे? वन पॉइंट, एस नहीं आएगा, ठीक है। तो ये ब्रैकेट में जो एस है बेसिकली वो उसके लिए कि अगर कोई व्यक्ति कंफ्यूज होकर टू लिख देता है तो वहां पे एस लगा हुआ है कि भैया अंग्रेजी सही कर लेना, ठीक है, तो सेंटेंस की। तो a tangent to a circle intersects it in only one point, unique point एक ही जगह पे, तभी तो अलग से हाईलाइट किया जाता है। A line intersecting a circle in two points is called, ये तो बहुत आसान है सर, इसको कहा जाता है सीकेंट।
Tangent का भाई सीकेंट, बहुत बढ़िया, लेकिन ये दो जगह पे टच करता है, टेंजेंट एक ही जगह पे टच करेगा। A circle can have dash parallel tangents at the most. एक सर्कल के कितने पैरेलल टेंजेंट्स हो सकते हैं सबसे ज्यादा, ठीक है सर। अब ये देखिएगा, आपको अगर याद हो हमने एक एक्टिविटी की थी, ठीक है, जहां पे हमने पैरेलल टेंजेंट्स के बारे में कहा था कि भैया अगर एक सीकेंट के दो पैरेलल टेंजेंट्स, ठीक है, अगर मैं डायग्राम के माध्यम समझने का प्रयास करूं तो हमने क्या पढ़ा था कि भैया एक सीकेंट होगी, ठीक है, उसके आप पैरेलल बनाते हो तो आपको दो टेंजेंट मिलते हैं। तो अब सवाल यह है मेरा आपसे और खुद से भी कि क्या एक सर्कल की दो ही पैरेलल टेंजेंट होंगी? अब इसी पे एक काउंटर क्वेश्चन ये आना चाहिए कॉन्सेप्ट के हिसाब से कि सर अगर मैं ऐसे कोई दो लाइंस बना दूं पैरेलल तो ठीक है, तो क्या ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, क्या इसको हम काउंट नहीं करेंगे? देखो अब आप समझो ये फिलअप आपसे पूछना क्या चाह रहा है, यहाँ पे कॉन्सेप्ट कौन सा लग रहा है, सवाल का अर्थ क्या है। सवाल का अर्थ है a circle can have dash parallel tangents. अब यहां देखना, ये तो पेयर ऑफ पैरेलल लाइंस हो गए, ठीक है, ये लाइन इसके पैरेलल एक पेयर, ये लाइन इसके पैरेलल ये दूसरा पेयर। लेकिन जब आप यहाँ पे पैरेलल लाइंस की या पैरेलल टेंजेंट्स की संख्या पूछ रहे हैं तो वो पूछ रहा है यहाँ पे दो ही होंगी ये पैरेलल लाइंस या फिर इसके अलावा भी हो सकती हैं। उदाहरण के तौर पे एक दो तीन, ये हो गई तीन पैरेलल लाइंस, ठीक है। तो वो ऐसे पूछ रहा है तीन लाइंस होंगी पैरेलल या केवल दो होंगी पैरेलल या चार होंगी पैरेलल या आठ होंगी पैरेलल, ठीक है। पर ऐसे कितनी लाइंस होंगी जो कि एक दूसरे के पैरेलल होंगी at most at a given point. यहां पे इस समय, क्या इस समय इन दोनों लाइंस के पैरेलल कोई तीसरी लाइन एग्जिस्ट करती है जो कि टेंजेंट भी हो और पैरेलल भी हो? नहीं सर, वैसा नहीं हो सकता। अगर हम अभी देखेंगे तो यहाँ पे केवल यही एक दो, यही दो लाइन से जो एग्जिस्ट करती हैं जो कि सर्कल की टेंजेंट भी है और सर एक दूसरे के पैरेलल भी हैं, ठीक है। बाकी जो लाइंस बनेंगी वो या तो सर्कल के पैरेलल हो या तो टेंजेंट होंगी या फिर पैरेलल होंगी, दोनों होने वाली और कोई लाइन नहीं हो सकती। तो यहाँ पे आपका जवाब क्या होना चाहिए सर? यहाँ पे हमारा जवाब होना चाहिए टू पैरेलल टेंजेंट्स, ठीक है। क्योंकि देखो आपको जो लाइंस बनानी है वो पैरेलल भी होनी चाहिए एक दूसरे के और टेंजेंट भी होनी चाहिए। अगर मैं इसके पैरेलल बनाऊं तो ये बन गई पैरेलल, लेकिन ये टेंजेंट नहीं है। अगर मैं टेंजेंट बनाऊं तो ये पैरेलल नहीं है, तो इसलिए ये सारे केसेस रिजेक्ट हो जाते हैं। हाँ, जब कोई पूछे कितने पेयर ऑफ पैरेलल टेंजेंट्स मिलेंगे तब आप कह सकते हो इनफाइनाइट, क्योंकि तब आप वो सारे पेयर काउंट करोगे जो कि एक दूसरे के पैरेलल हैं। जैसे ये दोनों का पेयर हो गया, फिर ये दोनों का यहाँ पेयर बन सकता है, फिर एक पेयर ऐसे बन सकता है, तो ऐसे तो हम बना सकते हैं बहुत सारे। तो अगर कोई पूछता है कितने पेयर ऑफ पैरेलल टेंजेंट्स होंगे टू अ सर्कल, तब आप इनफाइनाइट बोल सकते हो। लेकिन अगर कितने एक बार में होंगे वो आपसे पूछ रहा है तो फिर आप दो ही लिखोगे, क्योंकि दो ही आपको मिलेंगे। उसके अलावा पैरेलल और टेंजेंट दोनों क्वालिटीज वाली कोई और लाइन आपको नहीं मिलेगी। अब यहां पे देखो अगला पॉइंट क्या पूछ रहा है आपसे, अगला क्वेश्चन क्या है, the common point of a tangent to a circle and the circle is called. तो common point between tangent and the circle, ठीक है, तो tangent and the circle is called. तो ये रहा आपका कॉमन पॉइंट जहां पे टेंजेंट एक दूसरे को टच कर रहे हैं, टेंजेंट और सर्कल, ठीक है। तो इसको आप क्या कहते हैं सर, एक दूसरे को टच कर रहे हैं, यहाँ पे इनके बीच में दोस्ती बढ़ रही है, कनेक्शन बढ़ रहा है। तो ऐसे याद रखने के लिए आप बोल सकते हो कि it is called point of contact, जहां पे इन दोनों के बीच में कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश हो रहा है। क्या कोई दिक्कत, कोई समस्या? बिल्कुल नहीं सर, समझ गए आप जी सर। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या होता है, जहां पे दोनों के बीच में कॉन्टैक्ट हो पा रहा है। चलिए, चार आपके फिल द ब्लैंक्स थे, चारों आपने यहाँ पे समाप्त कर दिए हैं। इसी के साथ आप करेंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे नेक्स्ट पार्ट की तरफ, which is question number three, जो आपसे क्या बोल रहा है कि a tangent P Q at a point P of a circle radius 5 centimeter meets a line through the center O at point Q so that OQ is 12. Find PQ. ठीक है, चलो अब यहाँ पे पहले डायग्राम बना लो। और टेंजेंट PQ, तो भैया टेंजेंट बनाने से पहले क्या बनाना पड़ेगा सर, सर्कल बनाना पड़ेगा, तब तो टेंजेंट बनेगी। तो ये रहा आपका सर्कल। अब यहाँ पे बनाओ एक टेंजेंट, तो ये रही आपकी टेंजेंट। टेंजेंट का कुछ नाम होगा जी सर, टेंजेंट का नाम है PQ, ठीक है, जहां पे point P of a circle, तो पॉइंट P है आपका सर्कल पे, Q बाहर है, ठीक है, ऑफ अ रेडियस 5 सेंटीमीटर। अब देखो रेडियस जो है उसको आप सर्कल में कहीं भी बना सकते हो, लेकिन जब आप सवाल टेंजेंट का कर रहे हो, जब पूरा चैप्टर ही टेंजेंट पे बेस्ड है, तो ज्यादा फायदेमंद क्या होगा सर, यही कि हम रेडियस को टेंजेंट से जोड़ दें, ठीक है, कुछ इस प्रकार। अब आपसे क्या पूछ रहा है, such that a line meets a line through the centre O at a point Q। तो ये रहा आपका सेंटर O। अब ये सवाल कह रहा है आपसे कि आपने सेंटर O से एक लाइन खींची जो कि आपको O से लेकर Q तक पहुंचा रही है, O से लेकर Q तक पहुंचा रही है एक लाइन जिसकी दूरी है 12 सेंटीमीटर, और जो रेडियस है वो है पांच सेंटीमीटर है। अब इसमें कॉन्सेप्ट कौन सा लगेगा सर? सबसे पहले इसमें हम ये स्टैब्लिश करेंगे कि हमें निकालनी है PQ की लेंथ, ठीक है। और जैसा कि डायग्राम से दिख रहा है ये एंगल 90 डिग्री लग रहा है, लेकिन दिखने में और होने में उतना ही फर्क है जितना कि सपने और हकीकत में होता है। कि दिखते तो बहुत सारे पर हकीकत कुछ और होती है। ठीक वैसे ही दिखता तो है 90 पर है या नहीं वो कौन साबित करेगा, तो उसके लिए हम यूज करेंगे यहाँ पे थ्योरम। कौन सी? तो हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू थ्योरम 10.1। क्या बोलोगे आप? आप यही बोलोगे कि OP is perpendicular to PQ। OP is what? OP is perpendicular to PQ, अर्थात इन दोनों के बीच में एंगल कितना है? 90 डिग्री है। मतलब आप क्या कहोगे, therefore triangle OPQ is a right triangle. Sir अब सवाल ये है कि आपने बोल तो दिया OP is perpendicular to PQ, पर किस लॉजिक से? तो मेरे दोस्त लॉजिक कुछ ऐसा है कि भैया आपने ये पढ़ा है कि ये थ्योरम 10.1 कहती है कि अगर आप टेंजेंट की तरफ रेडियस बनाते हैं तो वो जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है जहां पे रेडियस टेंजेंट को टच करेगा, क्योंकि वैसे तो सर्कल के हजारों रेडियस होंगे पर वो स्पेसिफिक वाला रेडियस जो टेंजेंट को पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे टच कर रहा है, उसके अलावा रेडियस कहीं और टच करता भी नहीं है वैसे भी टेंजेंट को, वो करेगा तो फिर बाहर जाके करेगा जो कि सर्कल के बाहर हो जाएगा तो रेडियस नहीं कहलाएगा। तो टेंजेंट पे जहां रेडियस टच कर रहा है वहां एंगल कितना होता है, 90 डिग्री होता है। अब राइट ट्रायंगल है तो आपके मन में क्या आएगा सर? हमारे मन में पाइथागोरस थ्योरम यूज करने का पूरा पूरा विचार आएगा। अच्छा, अब यहां पे होता है एक छोटा सा मजाक। कैसा मजाक सर? सर देखिए, अगर आप गणित में ठीक ठाक अच्छे हैं, ठीक है ध्यान सुनना, अगर आप गणित में ठीक ठाक अच्छे हैं तो आपको पांच, बारह और तीसरा नंबर तेरह इस पाइथागोरियन ट्रिपलेट के बारे में पता होगा ही, ठीक है जी सर। अब होता क्या है एग्जाम में, जब हम जल्दबाजी में होते हैं हम पांच देख लेते हैं, बारह देख लेते हैं, तो हमारे मुंह से पहला जवाब क्या निकलता है कि यहाँ पे आंसर होना चाहिए तेरह, क्योंकि ये तीनों मिलके पाइथागोरियन ट्रिपलेट बना रहे हैं। लेकिन तेरह आंसर के रूप में मार्क करना, मतलब थर्टीन को एज आंसर मार्क करना गलत होगा। सर किस लॉजिक से? तो लॉजिक ऐसा है प्रभु, केवल पाइथागोरियन ट्रिपलेट होना बड़ी बात नहीं है, आपकी पोजीशन क्या है उस पर फर्क पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे थर्टीन आंसर क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि sir thirteen is the longest side.
which is the hypotenuse. तो 13 केवल हाइपोटेन्यूज में आ सकता है जहां पे ऑलरेडी पहले से 12 बैठा हुआ है। तो मतलब ट्रिपलेट पता है तो उसको हर जगह यूज नहीं करना है, सावधानी पूर्वक एकदम चौकन्ने होके अपने सवाल को ऑब्जर्व करना है, फिर आंसर बताना है, ठीक है। तो यहां पे आंसर क्या होगा, यहां पे आपका आंसर आएगा सॉल्व करके, जहां पे आप कहेंगे कि भैया परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर, जहां पे आपका परपेंडिकुलर हो गया 5 स्क्वायर, बेस आपने पता करना है, हाइपोटेन्यूज को आप 12 डिक्लेयर कर चुके हैं, राइट एंगल के ठीक सामने है वैसे भी वो। 5 का स्क्वायर हो जाएगा 25, बी स्क्वायर आपने पता करना है, 12 का स्क्वायर हो जाएगा 144, ये आपको याद होंगे। अब आप सॉल्व करेंगे तो बी स्क्वायर मिलेगा आपको 144 में से 25 माइनस करने पे, ठीक है। अब 144 में से 20 माइनस करोगे आप तो आएगा कितना, 124। 124 में से 5 माइनस करोगे तो आएगा 119। तो जो आपका बेस है उसकी वैल्यू होगी रूट ऑफ 119 सेंटीमीटर, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। तो यहाँ पे आपका जवाब होगा ऑप्शन डी, ठीक है, ये रहा आपका उत्तर ऑप्शन डी 119 सेंटीमीटर। चलिए, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। तो यहाँ पे आपने दो चीजें सीखी, पहला कैसे थ्योरम 10.1 को यूज किया जाता है सवाल सॉल्व करने के लिए, जैसा कि हमने यहाँ पे किया। दूसरा, अगर आपको कोई वैल्यू पता है ट्रिपलेट की तो उसे डायरेक्टली अप्लाई नहीं करना है, पहले सवाल को सॉल्व करना है, देखना है, समझना है, उसके बाद ही कुछ टिप्पणी करनी है, ठीक है, यस सर। चलिए अब यहाँ पे हमारा स्क्रीन हो जाएगी क्लियर और हम मूव करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि शायद एमसीक्यू नहीं होगा, बिल्कुल नहीं है। सवाल नंबर 4 हमसे कुछ ड्रॉ करवा रहा है। क्या बोल रहा है? Draw a circle and two lines parallel to a given line such that one line is tangent and the other is secant to the circle. ओहो, आपको बोला है सर्वप्रथम एक सर्कल बनाइए, तो ये रहा आपका सर्कल, ठीक है। अब आपको एक रेफरेंस लाइन बनानी है, ठीक है, एक रेफरेंस लाइन बनानी है। मान लो आपने ये रेफरेंस लाइन बना दी, अब आपको क्या करना है, इसको हमने नाम दे दिया ए बी। अब आपने दो ऐसी लाइंस बनानी है जो कि इस रेफरेंस लाइन के पैरेलल होनी चाहिए, लेकिन एक ने होना है टेंजेंट, दूसरे ने होना है सीकेंट। तो यहां पे पहले हम सीकेंट बना ले क्योंकि सीकेंट बनाना आसान है। तो ये बनाया हमने सीकेंट जो कि पैरेलल है ए बी के। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे एक्स वाई, क्या है एक्स वाई की कहानी, तो आप लिख सकते हो X Y is a parallel to A B और साथ में लिख सकते हो एक्स वाई इज सीकेंट।
ठीक है, कैसे मिला प्रूफ? सर वो सर्कल को दो जगह पे इंटरसेक्ट करके जा रहा है। बहुत बढ़िया। अब टेंजेंट हो, सीकेंट हो गया, बचा क्या? सर टेंजेंट बचा है, तो ये आपका रेफरेंस लाइन टेंजेंट में यहीं पे बनाने का प्रयास करूंगा। ये रही आपकी टेंजेंट, ठीक है, इसका नाम रखा आपने PQ। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे, यहाँ पे आप बोलोगे PQ is parallel to AB and PQ is secant, क्योंकि वजह बहुत PQ is tangent, क्योंकि बहुत सिंपल सा कारण है कि वो सर्कल को एक ही जगह पे टच कर रही है। अब यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूं एक राज की बात <clears throat> जो कि आप किसी को नहीं बताएंगे लेकिन आपके जीवन में अप्लाई कर सकते हो। ऐसा बहुत बार होता है कि आपने सर्कल बनाया, आपने टेंजेंट बनाने का प्रयास किया और टेंजेंट ऐसी बनी कि वो सर्कल के बहुत पास है लेकिन उसको इंटरसेक्ट नहीं कर रही है। एग्जाम्पल के तौर पे यदि मैं यहीं पे आपको बना के दिखाऊं, ये पूरी हमने कहानी तो खत्म कर ही ली है तो इसको हम क्लियर कर देते हैं। मैंने आपको डायग्राम बना के दिखा भी दिया। <clears throat> अब यहाँ देखना, हम बना रहे हैं टेंजेंट सर्कल के साथ, ठीक है। आपने बड़ी ही मेहनत से प्रयास करके इतने पास से निकाल दी, ठीक है, या फिर चलो ये तो दूर हो गया, थोड़ा और पास से निकाल दिया। अब आपको डर ये है कि अगर इरेज करूंगा तो गंदा दिखेगा और सर्कल भी गंदा दिखेगा, है कि नहीं? तो सर इस केस में जब टेंजेंट और सर्कल का मिलाप नहीं हो पा रहा है, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट नहीं बन पा रहा है, एक दो बार ट्राई कर लिया तब भी नहीं बन पा रहा है, तब क्या करें? एक ऐसे निशान बना दो, ठीक है। उससे क्या होगा, मान लो चलो ये तो बहुत दूर है, अगर मैं और नजदीक की बनाऊं, क्योंकि मेरे को डर लग रहा है ज्यादा, हाँ देखो मान लो इतनी नजदीक है, <clears throat> टीचर को साफ साफ दिख जाएगा कि यहाँ पे टेंजेंट नहीं है, पर लेकिन आपको टीचर को दिखाना थोड़ी है। आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक ऐसे निशान लगा देना है कि हो रही है टेंजेंट मैडम, ठीक है। क्योंकि अदरवाइज अगर आप इसको ऐसे ओवर वो करते जाएंगे, ज्यादा शेड करते जाएंगे तो दिखेगा कि आपने जबरदस्ती करी है। निशान लगा दो, टीचर को लगेगा कि हाँ जहां पे निशान लगा है वहीं पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो सबसे नजदीकी है। तो इस तरीके की आप थोड़ी बहुत ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आपकी डायग्राम में आपका समय बचे और गंदगी ना हो। क्योंकि बहुत बार क्या होता है, इतनी पास की टेंजेंट को मिटाने जाते हो तो आपका जो शीट ऑफ पेपर है वो थोड़ी सी गंदी हो जाती है। क्यों? क्योंकि आप ना सिर्फ लाइन मिटाओगे बल्कि कहीं ना कहीं सर्कल भी मिटा दोगे थोड़ा बहुत, फिर सर्कल का गोला दोबारा बनाओगे तो वहां पे भी डबल बनाना हो जाएगा। यहाँ पे पास में है, आपको दिख रहा है बीच में गैप है, लेकिन आपको गैप कवर अप करना है, तो ऐसे ऊपर से टेप लगा दिया हमने कि चलो भैया ये हो गया हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, गैप हो गया कवर, टीचर जी मान जाएंगे कि यहाँ पे टेंजेंट है। क्योंकि अब टीचर जी वो जो निशान लगाया उसको तो जूम करके नहीं देख रहे हैं कि यहाँ पे गैप है कि नहीं है।
उतना चिल आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने एक ट्रिक बता दी आपको सवाल नंबर चार के साथ साथ, तो एक सवाल के साथ एक ट्रिक फ्री। चलिए अब नया कॉन्सेप्ट आप पढ़ने जा रहे हैं, आपकी एक्सरसाइज खत्म हो गई है। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, नया कॉन्सेप्ट किसके बारे में है? तो भाई नया कॉन्सेप्ट है number of tangents के बारे में। कहां से? From a point on a circle, ठीक है। अब तक आप क्या कर रहे थे? टेंजेंट्स का निर्माण कर रहे थे। अब आप बाहर से किसी एक फिक्स जगह से टेंजेंट्स को लेकर आएंगे सर्कल की तरफ, उसकी पूरी कहानी समझते हैं। To get an idea of the number of tangent from a point on a circle, let us perform the following activity, ठीक है। जैसे बच्चों को बारिश में खेलना, वैसे गणित के अध्यापकों को एक्टिविटी करवाना बहुत पसंद है होता है, इसलिए हर क्वेश्चन में या हर एक्टिविटी में, हर नए कॉन्सेप्ट में एक नई एक्टिविटी हम लोग करवाई देते हैं। अब यहाँ पे देखो इस एक्टिविटी में क्या करना है, draw circle on a piece of paper बनाइए, एक कागज पे एक गोला बनाइए, हमारा बना हुआ रेडीमेड है, ठीक है। Take a point P inside it, circle के अंदर एक ठे पॉइंट लेना है पी, जो कि सेंटर नहीं होना चाहिए। वहां देखो ध्यान से, क्या वो पॉइंट पी सेंटर में है? बिल्कुल नहीं सर, तो सेंटर पे नहीं लेना है, कहीं और लेना, ठीक है। Can you draw a tangent to the circle through this point? क्या इस पॉइंट पी से आप सर्कल की तरफ कोई टेंजेंट्स बना पा रहे हैं? सर अगर हम पॉइंट पी से कितनी भी लाइन पास कर ले, चाहे तीन हो, तीन सौ हो, तीन हजार हो, तीन लाख हो, वो सभी सर्कल के अंदर से ही पास होंगी, उसे एज अ सीकेंट ही इंटरसेक्ट करेंगी। उसका टेंजेंट बन जाने का सपना नहीं मुकम्मल होगा, पूरा नहीं होगा, ठीक है। चलिए तो फिर आप क्या करें, यू विल फाइंड दैट, देखो खुद ही सवाल पूछे खुद ही जवाब दे रहे हैं कि you will find that all the lines through this point intersect the circle in two points. अंग्रेजी में कहें तो एक शब्द में सीकेंट, बहुत बढ़िया। So it is not possible to draw any tangent to a circle through a point inside it. यदि कोई इनसाइड है, अंदर है, घर के अंदर बैठा है, तो उससे आप टेंजेंट नहीं बनवा सकते। इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने घर से बाहर निकल के रोड पे खड़े होकर सर्कल की टेंजेंट बनाएं। यहाँ पे अंदर का है मतलब ऐसा पॉइंट जो कि सर्कल के अंदर है उसकी बात कर रहा हूं। आप तो अपने घर के अंदर कमरे में बैठ के बढ़िया से कुर्सी टेबल पे बैठ के बनाइए, आप तो टेंजेंट बना पाएंगे। लेकिन अगर <clears throat> जिस पॉइंट के थ्रू बनानी है वो पॉइंट सर्कल के अंदर है, तब टेंजेंट नहीं बनेगी, चाहे आप रूम पे हो, छत पे हो या चाहे सड़क पे हो, ठीक है। तो फिर क्या होगा सर? तो फिर होगा ये, next take a point on the circle. तो पहले आप सर्कल के अंदर विचरण कर रहे थे थोड़ी देर के लिए, फिर आपने एक्टिविटी को बढ़ा के सर्कल की बाउंड्री पे ले आए। <clears throat> अब जब आप उसको सर्कल की बाउंड्री पे लाएंगे तो क्या होगा, तब अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करने का प्रयास करेंगे तो ये आप पहले ही कर चुके हैं, जब सर्कल अंदर था तब नो टेंजेंट, अब जब सर्कल बाउंड्री पे है तो वन यूनिक टेंजेंट, जो कि हम पढ़ भी चुके हैं, कंफ्यूज भी हो चुके हैं काफी बार, फिर से एक बार रिवाइज कर देते हैं कि अगर एक सर्कल पे किसी एक पॉइंट को ध्यान में रख के कॉन्सेंट्रेट करके उसकी टेंजेंट बनाई जाए तो उस एक पॉइंट पे एक ही टेंजेंट बनेगी। यहां भी एक पॉइंट पी, उस पे एक ही टेंजेंट बनी। अब क्योंकि सर्कल में बहुत सारे पॉइंट होते हैं तो सर्कल की बहुत सारी वो होती है, टेंजेंट होती है, लेकिन किसी एक पॉइंट के संदर्भ में कहेंगे तो एक ही टेंजेंट होगी। ठीक है, अब ये बोल रहे हैं फाइनली इस पॉइंट को थोड़ा दूर ले जाओ। तो पहले आप सर्कल के अंदर घूम रहे थे, फिर आप बोर होके सर्कल के एज पे आ गए, अब आप सर्कल के बाहर निकल लिए। ठीक है, अब सवाल ये है कि अगर इस एक पॉइंट से मैं टेंजेंट बनाने का प्रयास करूं सर्कल की तरफ तो कितनी टेंजेंट्स बनेंगी? <clears throat> वो देखो, आप प्रयास करेंगे आपको देखने में आएगा कि एक सर्कल के बाहर विचरण करते एक पॉइंट से, जिसका फिलहाल नाम P है, दुईठो टेंजेंट बन रही हैं, दो टेंजेंट बन रही हैं, एक T1 दूसरा T2। ठीक है, तो यही एक्टिविटी यहां पे सिखाना चाह रही है कि एक सर्कल में एक पॉइंट जो कि सर्कल के बाहर है उससे दो टेंजेंट बनेंगी, एक यहां पे हो गया T1 की तरफ, एक हो गया T2 की तरफ। इसके अलावा जो भी लाइन यहां से जाएगी या रे यहां से जाएगी, या तो वो सर्कल से दूर जाएगी या फिर वो सर्कल को चीरती हुई जाएगी, जो कि टेंजेंट नहीं सीकेंट बना देगी उसको। ठीक है, तो इसीलिए सेंटर वो पॉइंट P जो कि सर्कल के बाहर है उससे अगर हम टेंजेंट ही बनाना चाह रहे हैं तो हम केवल दो बना पाएंगे। विक्ट्री साइन के रूप देखो आपको दिख रहा है, और यहां पे आपका ये कॉन्सेप्ट हो जाता है एक्टिविटी के माध्यम से क्लियर। तो number of tangent कितने होंगे from a point on a circle? दो। हमने तीन केस कौन से देखे? पहला, जब पॉइंट सर्कल के अंदर है तो एक भी टेंजेंट नहीं बनेगी। दूसरा, जब पॉइंट एग्जैक्टली सर्कल के सरकमफेरेंस पे है, उसकी बाउंड्री पे है, तो आप बनेंगे एक टेंजेंट। जब आप बाउंड्री के बाहर हो जाते हैं तो आपको खुला स्पेस मिल जाता है, उड़ने का मन करने लगता है, तो आप उड़ते उड़ते दो टेंजेंट्स का निर्माण कर पाएंगे, उससे ज्यादा भी नहीं कर पाएंगे। चलिए स्क्रीन क्लियर। अब अगला चीज यहाँ पे क्या देख लेते हैं, we can summarise these fact as follow. जो अब तक हम लोग पढ़ रहे थे वो जो तीन केस, उनको थोड़ा सा यहाँ पे लिखा गया है आपको एक्सप्लेन करने के लिए। पहला केस, अगर आप इनसाइड हैं तो नो टेंजेंट। दूसरा केस, अगर आप कहां पे ऑन द सर्कल हैं तो वन टेंजेंट, और अगर आप आउटसाइड द सर्कल हैं तो टू टेंजेंट। इसका मैं एग्जांपल दूं, जब हम घर के अंदर होते हैं तो हमारी माताजी हमें कुछ खास भाव नहीं देती हैं, उल्टा डांटती रहती हैं, या डांट देती हैं, या फिर काम बोलती रहती हैं, या फिर बोलती हैं कि तुम तो बिल्कुल ही नालायक हो, है कि नहीं। और जब आप घर की बाउंड्री पे होते हैं, दहलीज पे होते हैं, मतलब आप कहीं जाने वाले होते हैं, तो एकदम से मम्मी का प्यार उमड़ गुमड़ के आपकी तरफ आ जाता है, है कि नहीं। मेरे साथ तो होता है। तो जब मैं घर पे रहता हूँ तो मम्मी थोड़ा सा ऐसे ही डांट वांट देती हैं, कभी कभी नालायक बोल देती हैं। पर जब मैं बोलता हूँ कि मैं अगले हफ्ते बाहर जा रहा हूँ और मैं बाहर जाने वाला होता हूँ, मतलब मेरी गाड़ी का समय हो रहा है, तो वो पचास चीज़ें ला देती है, ये भी खा ले, ये भी रख ले, ये भी कर ले, वो भी रख ले। तो अब आप कहाँ आ गए, बाउंड्री पे आ गए, तो थोड़ा सा एक मूवमेंट हो गया जहाँ पे आपको प्यार मिल रहा है। जब आप घर से बाहर निकल गए, घर से थोड़ा दूर निकल लिए, घर से थोड़ा दूर आ गए हैं किसी नए शहर में, किसी नई जगह पे, तो माता जी का प्यार कितना उमड़ गुमड़ के आ जाता है, आपको भी समझ में आता होगा। कहती होंगी बेटा ये भेज दूँ क्या, ये तूने खाना खाया कि नहीं, पानी पिया कि नहीं, तूने सांस ली कि नहीं, अच्छे से ऑक्सीजन खींचा कि नहीं खींचा, सब बोलती हैं कि नहीं बोलती हैं। ठीक वैसे ही यहाँ पे है कि जब आप अंदर हैं तो नो इज्जत, जब आप बाउंड्री पे हैं तो वन इज्जत, जब आप बाउंड्री के बाहर हैं तो इज्जत डबल हो गई, टू टेंजेंट्स हो गए। समझ में आ गया जी सर। चलिए अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, <clears throat> the length of the segment of a tangent from the external point P to the point of contact with the circle is called length of the tangent from the point P to the circle. ये इंपॉर्टेंट है, अब यहां देखना, ये रामायण को भूल जाओ और इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आ जाओ। यहाँ पे अब देखो कुछ टेक्निकल चीजें आपको बताई जा रही हैं। ये आपका सर्कल है, ठीक है, मैं इस स्टेटमेंट का आपको चित्र रूपांतरण करके बता रहा हूं। ये आपका बाहरी पॉइंट है P, ठीक है। अगर आप इस पॉइंट P से दो टेंजेंट का निर्माण करना चाह रहे हैं सर्कल की तरफ, तो ये आपने पहली खींच दी, ये आपने दूसरी खींच दी। अब ये स्टेटमेंट पता है क्या कह रहा है कि इस कॉमन पॉइंट से जहां पे भी आप सर्कल को टच कर रहे हैं, मतलब जहां पे आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश हो रहा है, उस पॉइंट से लेकर, मतलब जहां से स्टार्ट हुआ वहां से और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट तक की दूरी को कहा जाता है लेंथ ऑफ टेंजेंट। क्या कहा जाता है? Length of tangent. तो अगर कोई आपसे पूछे लेंथ ऑफ टेंजेंट क्या है, तो आप उसको ये नहीं बोलेंगे कि इस पॉइंट पी से जितना लंबा खींच दो उतना, क्योंकि ये तो रे है, इसको तो आप कितना आगे ले जा सकते हो रे, मतलब मैं स्क्रीन के बाहर ले जाके ऊपर आसमान में भी छोड़ सकता हूं क्योंकि वो रे है। तो लेंथ ऑफ टेंजेंट फिक्स नहीं हो पाएगी। तो लेंथ ऑफ टेंजेंट का क्राइटेरिया एक बनाया गया है कि जहां से आपकी चीजें स्टार्ट हो रही हैं, जो आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, वहां से लेकर जहां पे वो सर्कल को टच कर रही है, मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट तक की दूरी को आप लेंथ ऑफ टेंजेंट बोलते हैं। उदाहरण के तौर पे इसी पे यहां पे मान लो अगर P से लेकर X तक की दूरी है पांच और यहां पे एक पॉइंट है जिसकी दूरी है P से, ये रहा पॉइंट मान लो एक्स वाई जेड है जिसकी दूरी है आठ, तो लेंथ ऑफ टेंजेंट आठ नहीं होगी, लेंथ ऑफ टेंजेंट होगी वहीं तक जहां तक point of contact that is 5। उसके बियॉन्ड अगर आप जाते हैं, उसके आगे अगर आप जाते हैं तो फिर उसको काउंट नहीं किया जाता है। क्या आपको ये समझ में आ गया? जी सर, कहीं कोई आपत्ति तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। तो लेंथ ऑफ टेंजेंट आपको यहाँ पे पढ़ाया गया क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और ये आगे जाके एक और थ्योरम के रूप में तब्दील होती है जहां पे इसको यूज किया जाता है। तो इस टर्म का डेफिनेशन अगर आप ढंग से समझ लेंगे तो आप फिर उसको यूज भी उतने ही अच्छे से कर पाएंगे। ठीक है, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। चलिए हम कर देंगे स्क्रीन को क्लियर और मूव करेंगे नेक्स्ट पार्ट की तरफ। अब देखिए यहाँ क्या नई चीज आ रही है हमारे पास कि जो फिगर 10.6 पार्ट 3 है, मतलब जहां पे लिखा है वो 3 देखो, PT and P2 are the length of the tangents from P to the circle। अब देखो ये जो PT और PT2 है, ये जो दो चीजें हैं ये क्या है सर? ये है टेंजेंट्स। किसके लिए? सर्कल के लिए। ठीक है, ये क्या है? टेंजेंट्स है। लेकिन कोई अगर पूछेगा कि इन टेंजेंट्स की लेंथ क्या है, तो देखो क्योंकि ये दोनों रे हैं तो लेंथ का तो ऐसा है कि इसको किधर भी जाने दे सकते हो, कोई रोकने वाला नहीं है। परंतु किंतु कॉन्सेप्चुअल नॉलेज के लिए, कॉन्सेप्ट को यूज करने के लिए थोड़ा सा चीजों को फिक्स करना जरूरी है। इसीलिए लेंथ ऑफ टेंजेंट जब कोई पूछता है तो हम केवल टेंजेंट के स्टार्टिंग पॉइंट से उसके सर्कल के साथ पॉइंट ऑफ कांटेक्ट होने तक की दूरी को ही मानते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो क्या हो जाती है लेंथ ऑफ टेंजेंट? PT1 और PT2। ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। The length PT1 and PT2 have a common property, can you find this? देखो उनमें कुछ प्रॉपर कॉमन प्रॉपर्टी आगे देखो हिंट भी दिया है कि मेजर PT1 and PT2। अब एक काम करें, आप खुद ही अपने घर पे एक कागज का टुकड़ा ले, मतलब टुकड़ा नहीं एक पीस ऑफ पेपर ले, अच्छा बड़ा पेपर ले, उसमें एक सर्कल बनाए और किसी कॉमन पॉइंट से दो टेंजेंट बनाए, फिर उसके बाद उनकी लंबाई मेजर करके देखें। देखो जितना मुझे समझ में आता है गणित, मेरे हिसाब से यहाँ पे PT1 और PT2 में कुछ तो कनेक्शन होगा ही, और वही हमारी अगली थ्योरम बनेगी। Are these in fact, are these equal? In fact this is always so. तो यहाँ पे कहने का तात्पर्य क्या है कि इस छोटी सी एक्टिविटी से आपको ये समझ में आएगा कि अगर एक कॉमन ओरिजिन पॉइंट है और अगर वहां से दो टेंजेंट निकल रही हैं तो वो दोनों टेंजेंट आपस में बराबर होंगी इन लेंथ, और उनकी लेंथ कहां तक गिनी जाएगी? Point of contact with the circle तक, उसके बियॉन्ड नहीं। क्योंकि हालांकि वो रे के रूप में दिख रही है which can go beyond the circle, आगे बहुत जा सकती है। तो इस तरीके की क्या कहते हैं अपन ना, आशंकाओं को दूर करते हुए, मतलब जहां पे आप सर्टेन नहीं है कि लेंथ कहां तक होगी, तो आपने सर्कल के पार जाना ही छोड़ दिया कि भैया सर्कल तक बात रखेंगे, उसके बाद तुम कौन मैं कौन। ठीक है, चलिए समझ में आ गया। अब हम इसका प्रूफ भी देखेंगे।
अगली स्लाइड में, ठीक है, यहाँ पे आपकी थ्योरम 10.2 यही कहती है जो अब तक हम समझने का प्रयास कर रहे थे कि the length of tangents drawn from a external point to a circle are equal. Tangents की लंबाई बराबर होती है यदि वो एक कॉमन एक्सटर्नल पॉइंट से बनाए गए हैं तो। हर टेंजेंट की लंबाई बराबर नहीं होती। उदाहरण के तौर पे, ठीक है, एक ये टेंजेंट ऊपर से जा रही है, मान लो एग्जांपल यहाँ पे टच होके, ठीक है, एक टेंजेंट यहाँ से जा रही है टच होके। अब आप ये मत कहना कि ये दोनों टेंजेंट बराबर है ना, अगर दोनों का जो ओरिजिन है, स्टार्टिंग पॉइंट है, जो कि एक्सटर्नल होगा, एक पॉइंट होगा बाहर होगा सर्कल के, तभी टेंजेंट बन पाएगी। तो जो एक्सटर्नल पॉइंट होगा वो कॉमन होगा, तभी आप इस आइडेंटिटी को यूज, इस थ्योरम को यूज कर पाएंगे, ठीक है। चलिए इसको प्रूफ करने के लिए हमारे पास कुछ बेसिक चीजें होनी चाहिए। सर्वप्रथम हम एक सर्कल बनाएंगे क्योंकि वो हमें अलाउड है, ठीक है। उसके बाद फिर हम बनाएंगे दो टेंजेंट्स, ठीक है, एक इस तरफ से और एक इस तरफ से जाती हुई, ठीक है। ये थोड़ा सा देखो टेढ़ा हो गया, तो आप क्या करेंगे इसको थोड़ा सा और, हाँ ये ठीक है, है ना। तो ये आपका कॉमन पॉइंट हो गया P, जहां से कहानी शुरू हो रही है। उसके बाद फिर मिल जाएगा आपको यहाँ पे मान लीजिए T1 और T2। अब आपको यहाँ पे एक सेंटर बनाना है, क्योंकि भैया सर्कल का सेंटर तो होगा ही, तभी तो सर्कल बनेगा, वरना सर्कल आया कहाँ से। तो ये रहा आपका अमेज़न फ्लिपकार्ट से थोड़े ही आया है। तो ये रहा आपका सर्कल, ये हो गया रेडियस इस तरफ और इस तरफ। और जितना हमने पढ़ा है एक थ्योरम है हमारे पास कि radius is perpendicular to tangent at the point of contact, ठीक है। तो ये हो गया O। और इस सवाल को सॉल्व करने के लिहाज से हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे और कंस्ट्रक्शन करेंगे जो कि है O को P से ज्वाइन करना, <clears throat> ठीक है। तो आप इसको सेंटर से ज्वाइन करेंगे ताकि वो यूज हो सके। चलिए <clears throat> अब थ्योरम का प्रूफ देखना भैया। सबसे पहले गिवन में क्या लिखोगे सर? गिवन में हम लिखेंगे a circle with centre O, ठीक है। सबसे पहले आपको यही दिया जाता है। सबसे पहले आपने क्या बनाया यहाँ पे? सबसे पहले मैंने यहाँ पे सर्कल ही बनाया, तो हालांकि सेंटर मैंने उसका लेट मार्क किया, पर पहला कार्य जो मैंने किया इस थ्योरम को प्रूफ करने के लिए वो है सर्कल का निर्माण। तो मैंने सबसे पहले वो लिखा है a circle with centre O, फिर लिखा है PT1 and PT2 are tangents, ठीक है। PT1 और PT2 क्या हैं? टेंजेंट्स हैं। और कुछ है क्या यहाँ पे? नहीं, ये दोनों आपके गिवन स्टेटमेंट के अंदर आएंगे, ठीक है। आपने जो रेडियस ड्रॉ किया है उसको आप गिवन में लिखोगे क्या? नहीं, उसका कोई दिक्कत नहीं है <clears throat> क्योंकि वो आपने ड्रॉ किया वो आपका अधिकार है। अगर आप सर्कल बना रहे हैं तो उसका रेडियस बनाने का आपको पूरा पूरा अधिकार है। हाँ, लेकिन जो आपने ओ से पी ज्वाइन किया उसको जरूर लिखना पड़ेगा। तो पहले टू प्रूव लिख लो, फिर आ जाएंगे हम कंस्ट्रक्शन पे। तो टू प्रूव में आएगा आपके पास PT1 is equal to PT2, that is दोनों दोनों जो आपकी टेंजेंट्स हैं उनकी लंबाई बराबर होनी चाहिए। चलिए इसके बाद जो हमने निर्माण किया है अर्थात कंस्ट्रक्शन किया है वो लिखना है आपको कि join O to P, join O to P. ये देखो ओ से लेकर पी तक आपको क्या करना है, एक दूसरे को ज्वाइन करवाना है। मैंने यहाँ पे उसको डैश के माध्यम से बनाया ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। इसके बाद आपका मुख्य कार्य शुरू होता है प्रूफ करने का, और यहाँ पे प्रूफ करने में आपका पुराना साथी हेल्प करेगा। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि एक कंस्ट्रक्शन होने के बाद अब आपको दो ट्राइंगल्स दिख रहे होंगे, दिख रहे हैं कि नहीं? यस सर, बिल्कुल दिख रहे हैं। तो यहाँ पे आप दोनों ट्राइंगल्स को आप क्या करोगे, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करोगे, जिसके सीपीसीटी से ये दोनों बराबर आ जाएंगे। तो आप यहाँ पे लिखो in triangle POT1 and POT2, ये दो ट्राइंगल थे, T1 T2 वाले ट्राइंगल्स, एक उस तरफ एक इस तरफ। दोनों में आप सबसे पहले मेंशन कर सकते हो कि OP is equal to OP, और रीजन क्या होगा, कॉमन है ना, दोनों में कॉमन है ये। उसके बाद आप मेंशन कर सकते हो कि OT1 is equal to OT2, ये हो जाएंगे रेडियाई ऑफ सेम सर्कल, एक ही सर्कल के दो रेडियस, ठीक है। तो आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो इसलिए आपने लिखा रेडियाई ऑफ सेम सर्कल। अब देखो आपके पास दो चीजें तो बड़ी आसानी से आ गई, दो साइड्स आ गई, अब बचा एक एंगल, ठीक है। या तो तीसरी साइड मिल जाए, पर वो तो हमें प्रूव भी करना है, PT1 PT2, तो वो तो हम ले नहीं सकते। एंगल्स की बात करें तो यहाँ कहीं दिया नहीं है। हाँ, मैंने स्वयं यहाँ पे कुछ एंगल बना दिया है जो कि 90 डिग्री के बराबर दिख रहा है, तो इसको क्यों ना यूज किया जाए, ठीक है। तो चलिए इसको यूज करने के लिए हम लोग अब क्या करेंगे, यहाँ पे आगे चीजें लिखेंगे कि भैया देखो, पहली बात तो we know that, we know that में क्या आएगा, यहाँ पे क्या लिखवाना चाह रहा हूं मैं आपसे कि सर जो रेडियस होता है, we know that according to theorem 10.1 थ्योरम 10.1 क्या कहती है थ्योरम 10.1 सर? वो कहती है कि radius is always perpendicular to tangent, ठीक है, at point of contact, POC लिख रहा हूं मैं शॉर्ट में, ठीक है, एट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। आप चाहे तो पूरा लिख सकते हैं, वैसे एग्जाम में आपको रिक्वेस्ट रहेगी मेरी कि पूरा ही लिखें। चलिए, तो इसके हिसाब से angle O T one P is equal to angle O T two P, और दोनों हो जाएंगे 90 डिग्री के बराबर, क्योंकि दोनों रेडियस और टेंजेंट के बीच का एंगल को डिफाइन कर रहे हैं। तो अब देखो ध्यान से, दो ट्राइंगल, दोनों में दो साइड्स और एक एंगल। मन में पहला विचार आना चाहिए एस ए एस, लेकिन जब आप देखते हैं पैटर्न को तो एंगल जो है वो साइड्स के बीच में नहीं है, लेकिन क्योंकि दोनों एंगल 90 है तो एक और क्राइटेरिया खुल जाता है कॉन्ग्रुएंसी का, जिसका नाम क्या है सर? जिसका नाम है POT1 is congruent to triangle POT2 by RHS, अर्थात राइट एंगल हाइपोटेन्यूज और साइड कॉन्ग्रुएंसी नियम के तहत आप कह सकते हैं कि दोनों ट्रायंगल्स क्या है, <clears throat> कॉन्ग्रुएंट हैं। और दोनों के कॉन्ग्रुएंट होने से क्या मिलेगा आपको? आपको मिलेगा एक बेहतरीन रिजल्ट की दोनों टेंजेंट्स की लंबाई सदैव आपस में बराबर होगी। क्योंकि देखो ये जो आपने प्रूफ किया है ये स्टैंडर्ड प्रूफ है, ये किसी भी तरह के सर्कल में किसी भी तरह की टेंजेंट्स में अलग नहीं होगा, तो इसलिए सब जगह एप्लीकेबल है। तो सब जगह हम पूरा ना प्रूफ करके केवल थ्योरम को यूज करते हैं, क्योंकि हमें पता है कि थ्योरम का प्रूफ हमें आता है। हमने प्रूफ कर दिया, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं आई? बिल्कुल नहीं सर। आप चाहें तो इसे कॉपी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तब तक फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। कोई दिक्कत तो नहीं अब तक तो नहीं है सर? चलिए आ जाइए। स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, नहीं लिया हो तो कोई बात नहीं, वैसे ही समझदार हो, खुद से ही कर लोगे, बहुत बढ़िया। <clears throat> अब यहाँ कुछ रिमार्क देख लो। The theorem can also be proved by using the Pythagoras theorem as follows. तो आपके पास कॉन्ग्रुएंसी का भी ऑप्शन है, नहीं तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम का भी ऑप्शन है। देखो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, P Q square is equal to O P square minus O Q square. तो अगर हम चित्र के माध्यम से देखें, हमारा चित्र था उसमें लिखा है P Q square equal to O P square minus O Q square, O P square minus O Q square, ठीक है, and O P square minus O R square, ठीक है, समझ गया मैं। इधर देखो, मैं आपको अगर बताऊं हम क्या कर रहे थे यहाँ पे, हाँ ये रहा। मैं आपसे ये कह रहा था भाई साहब कि इन्होंने देखो जो तरीका इख्तियार किया है वो कुछ ऐसा है कि ये सर्कल हो गया, ये आपकी टेंजेंट्स हो गई, ठीक है, ये हो गए आपके रेडियस, क्योंकि यहाँ पे पाइथागोरस यूज करनी है तो एंगल 90 करना जरूरी है, और ये हो गई आपकी कॉमन वाली लाइन। तो बेसिकली पहले आप यहाँ इस तरफ पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, फिर उस तरफ लगाएंगे, और क्योंकि दोनों में ये दोनों चीजें कॉमन है, मतलब रेडियस रेडियस के बराबर, ये कॉमन, तो ये दोनों आपस में इन दी एंड बराबर हो ही जाएंगे, ठीक है। अगर मैं आपको लिख के दिखाऊं तो देखो ये है O, इधर है Q, इधर है R, इधर है P। अब मैच कर लो चाहिए तो कि भैया PQ square is equal to OP square, PQ square equal to OP square minus OQ square, ठीक है, OP square minus OQ square बिल्कुल ठीक है, is equal to OP square minus OR square equal to PR square. तो इस तरीके से PQ square और PR square आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए, which gives PQ equal to PR, ठीक है। Note also that OPQ is equal to OPR, therefore OP is the angle bisector of OQPR। अब देखो आपने इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया तो CPCT से ये दोनों भी क्या हो गए, बराबर हो गए, जिससे आपको ये भी पता चलता है कि जो OP है इज द एंगल बाइसेक्टर, ये आपको ध्यान में आया क्योंकि दोनों एंगल बराबर हो जाएंगे। Therefore the centre lies on the bisector of the angle between the two tangent. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जो सेंटर होता है वो लाई करता है किस पे, बाइसेक्टर पे, किसके, एंगल के बिटवीन द टू टेंजेंट। इसको आप कहीं पे यूज कर सकते हैं, कभी कोई सवाल में कहीं फंस जाए हम तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। इसके बाद आप देखो एग्जाम्पल वन हमें क्या बोल रहा है कि prove that in two concentric circles. Sir what are concentric circle, पहले तो इस शब्द की परिभाषा ही थोड़ी सी समझा दीजिए। बिल्कुल समझा देंगे सर, बहुत आसान है, ठीक है। The chord of the larger circle which touches the smaller circle is bisected at the point of contact. Okay, देखो कॉन्सेंट्रिक सर्कल का बेसिक मतलब उसके शब्द में ही लिखा है। शब्द का मतलब है कॉन्सेंट्रिक, मतलब उसके ऐसा, ऐसे सर्कल्स जिनका सेंटर सेम हो। उदाहरण के तौर पे ये आपका पहला सर्कल हो गया, ठीक है, और इसी के सेंटर को अपना सेंटर मानते हुए अगर मैं एक और बड़ा सर्कल का निर्माण करने का प्रयास करूं कुछ इस प्रकार, ठीक है। तो और अभी मैं अज्यूम कर रहा हूं कि दोनों का सेंटर एक बराबर है, हालांकि मुझे पता है एग्जैक्टली तो नहीं होगा, पर फिर भी ऐसा अजम्पशन मानते हुए आपने यहाँ पे कह दिया इन्हें एज कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। अब देखो सवाल क्या बोल रहा है, सवाल बोल रहा है आपने कॉन्सेंट्रिक सर्कल बनाने हैं, उसके बाद आपने लार्जर सर्कल मतलब बड़े वाले सर्कल की कॉर्ड बनानी है। अब देखो बड़े वाले सर्कल की पचासों कॉर्ड बन सकती है, कैसे?
सर ये भी एक कॉर्ड है, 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 इसमें से कौन सी वाली आपको चाहिए? तो वो सवाल को मेंशन करना पड़ेगा और सवाल ने मेंशन किया भी है। सवाल ने कहा है which touches the smaller circle, तो आपको ऐसी कॉर्ड बनानी है जो कि होगी तो बड़े सर्कल की, लेकिन वो छोटे वाले सर्कल को भी ऐसे टच करके चली जाएगी। मान लीजिए कुछ इस प्रकार, ये थोड़ी ज़्यादा हो गई ऊपर, थोड़ी सी नीचे करो, ये ज़्यादा नीचे हो गई, ये बीच में आ जाओ मेरे भाई। ये देखो, ये जो आपने बनाई है, ये जो कॉर्ड है, ये है तो बड़े सर्कल की कॉर्ड, लेकिन छोटे वाले को भी एक जगह पे टच करके जा रही है। और आपको प्रूफ क्या करना है, आपको प्रूफ करना है कुल मिला के जोड़ घटा के कि ये जो आपने बनाई है कॉर्ड, तो कॉन्सेंट्रिक सर्कल में आपने कॉर्ड का निर्माण किया है और ये बाइसेक्ट हो रही है at the point of contact. ठीक है, तो यहां पे अगर हम नेमिंग कर दें तो O ये आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो जाएगा, P इधर नाम दे दो Q, इधर नाम दे दो R। आपने क्या प्रूफ करना है सर? हमने प्रूफ करना है कि OP is bisecting QR या फिर PQ equal to PR। अगर हम वो प्रूफ कर पाए तो हमारा काम हो जाएगा। ठीक है, चलिए प्रयास करेंगे, बाकी तो भैया जैसी अब जितना हमारे बस का होगा उतना अपन करेंगे, बाकी देखते हैं। चलो यहाँ पे आप सबसे पहले क्या शुरू करोगे सर? गिवन लिख लेते हैं। गिवन हो जाएगा concentric circles with centre O. दो सर्कल जिनका सेम सेंटर होगा, तो आप ऐसे लिखेंगे ना भैया कि दोनों का सेंटर सेम है, ओ ही है। ठीक है, उसके बाद आप लिखोगे क्यू आर इज कॉर्ड, या ऐसे लिख सकते हो Q R comma a chord of larger circle of larger circle is tangent to whom। अब यहाँ पे अगर जगह कम है तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कॉमा लगा के इज, नीचे लिख देते हैं tangent to smaller circle. ठीक है, स्टेटमेंट का क्या मतलब है सर? स्टेटमेंट का मतलब है कि क्यू आर जो कॉर्ड है लार्जर सर्कल की, वो दूसरे वाले छोटे वाले सर्कल की टेंजेंट है। कहो हाँ या ना? जी सर। Is tangent to smaller circle, फिर ये भी लिख दो with P being POC, that is point of contact. ठीक है, काफी सारे गंदे हैंडराइटिंग में मैंने वर्ड लिख दी, पर मैं आपको रिपीट करके समझा देता हूं। Concentric circles with centre O, ये एक गिवन चीज है। उसके बाद Q R a chord of larger circle, बड़े सर्कल के लिए वो कॉर्ड है, लेकिन छोटे वाले के लिए वो क्या है, टेंजेंट है, जिसका पी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट बन रहा है। कंस्ट्रक्शन करने की कुछ खास जरूरत तो हमें पड़ेगी नहीं, तो हम आ जाते हैं सीधा टू प्रूफ पे, जिसको मैं ऊपर कहीं लिख दूं जगह पे, सर यहां लिख दो, तो टू प्रूव आपका हो जाएगा बाइसेक्टेड का मतलब है दो बराबर हिस्से, तो PQ equal to PR। यदि दो बराबर हिस्से हो गए तो हम मान लेंगे कि हाँ भैया आप बाइसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे गिवन हो गया, टू प्रूव हो गया, सीधे आप सॉल्यूशन स्टार्ट करें। यस सर, चलिए देर किस बात की है। सॉल्यूशन में आपको ऑब्वियस सी बात है ट्राइंगल्स ही यूज करने पड़ेंगे। तो in triangle POQ and triangle POR, चलिए अब क्या क्या होगा सर। सबसे पहले तो OP equal to OP, क्योंकि वो दोनों में कॉमन है। देखो ध्यान से, आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, मैंने ट्राइंगल कौन से हाईलाइट किए पहले मैं वो बता देता हूँ। एक तो ये वाला, ठीक है, और दूसरा इस तरफ वाला। तो दोनों में आपके पास OP equal to OP तो है, वो कॉमन है। दूसरी चीज जो कॉमन है वो है OQ and OR, ये दोनों भी बराबर होंगे क्योंकि ये रेडियाई है सेम सर्कल के, बड़े वाले सर्कल के, ठीक है। सर आपको कैसे पता? ध्यान से देखो, सेंटर से लेकर बड़े वाले सर्कल की बाउंड्री या सरकमफेरेंस तक जा रहे हैं और उन्हें ही तो मैथमेटिक्स में रेडियस कहा जाता है। सर इसके बाद क्या होगा? देखो अब आपके पास दो साइड्स आ गए, अभी भी एंगल वाला मामला ही फंसला है, और अगर आप थोड़ा ध्यान से सोचेंगे तो आपका शायद सवाल का जवाब मिल जाए। तो आप यहां पर लिखो नाउ, क्या लिखोगे? नाउ ओपी इज रेडियस, ठीक है। अब आप यहाँ पे क्या लिखोगे, यहाँ पर ऐसा लिख सकते हो, नाउ वी नो दैट, क्या पता है आपको सर? हमको ये पता है कि radius is perpendicular to tangent at the point of contact. तो क्या लिखोगे? We know that radius, perpendicular word लिखने की जरूरत नहीं है, साइन यूज कर सकते हो, परपेंडिकुलर टू टेंजेंट कहां पे, किस जगह पे, तो at POC, at point of contact. Exam में बोर्ड में कृपया पीओसी लिख के ना आए प्रभु, मेरी आपसे विनम्र विनती है, पूरा लिखें पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। अगर आप पीओसी लिख के आ जाएंगे तो टीचर आपके कितने नंबर काटेगा वो तो वही जानती है, ठीक है। तो कृपया करके पीओसी ना लिख के आए, पूरा लिख के आए पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। चलिए, radius is perpendicular to tangent at point of contact, तो आप लिखोगे O P Q is equal to O P R, दोनों हो जाएंगे 90 डिग्री। ब्रैकेट में अगर आपको और अच्छे से लिखना है तो थ्योरम 10.1 लिख सकते हैं, क्योंकि कुल मिला के हैं ही दो थ्योरम। तो एक आप प्रूफ कर रहे हो, प्रूफ कर चुके हो अभी, और दूसरी आपने पहले की है, वन है टू नहीं भैया, सारी सारी 10.1। चलिए अब इन दोनों के बराबर होने से और ये एंगल के आ जाने से क्या होगा सर? वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। तो भाई खुदा की मर्जी है यहाँ पे कि आपके दोनों ट्रायंगल्स क्या हो जाएं, कॉन्ग्रुएंट हो जाएं। तो therefore triangle P O Q is equal to और या similar to Triangle P O R, sorry congruent है, सिमिलर भी नहीं है, बाय आर एच एस फिर से यूज होगा क्योंकि एक 90 डिग्री है और सामने वाला हाइपोटेन्यूज है और साइड है। अब दो, एक दो ट्रायंगल में कॉन्ग्रुएंसी स्थापित हो गई, आर एच एस हो गया। आपको सीपीसीटी से क्या मिलेगा? सीपीसीटी से मिलेगा P Q equal to P R, therefore P bisects Q R, या फिर इसको मैं नॉन मैथ मतलब नाम की जगह अगर इसको जनरलाइज फॉर्म में लिखूं तो मैं क्या लिखूंगा कि जो टेंजेंट है वो क्या हो रही है, बाइसेक्ट हो रही है at the point of contact. तो आप क्या लिखोगे एंड में इसके बाद, विच मींस कि tangent is bisected by the by the radius at the point of contact. ठीक है, चलिए ये हो गया क्लियर। अब यहाँ पे हम करेंगे स्क्रीन को, एक मिनट को स्क्रीनशॉट लेना है तो हाँ, इसमें आप ये भी लिख सकते हो कि the chord of the bigger circle is bisected at the point of contact, ये भी बढ़िया ऑप्शन है। ठीक है, चलिए क्या बोला सर आपने एक बार दोबारा देखो, जो यहाँ पे दिया वही लिखो ना। यहाँ पे क्या दिया है कि chord is bisected at the point of contact, hence proved. बस आपका सबसे बड़ा दोस्त आपका सवाल ही होता है, उसके बाद हर चीज का सॉल्यूशन होता है। तो मैंने भी कहां से उठाया, यहीं से तो उठाया है कि chord bisected at the point of contact, hence proved, बात खत्म। चलो अपने अपने घर, मतलब अगले सवाल की ओर। सवाल नंबर दो, example two, two tangents TP and TQ are drawn to a circle with center O from external point T. Prove that angle PTQ is twice angle OPQ. पहली बात तो इसका डायग्राम बनाना पड़ेगा बिकॉज इसका डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम्पल में। अगर डायग्राम सही से नहीं बना तो गुड़ का गुड़ गोबर हो जाएगा, मतलब खराब हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। दो टेंजेंट है टीपी और टीक्यू, ठीक है, are drawn to a circle with centre O. तो पहले काम करते हैं, पहले हम बना लेते हैं एक सर्कल विथ सेंटर ओ। उसके लिए हम ब्लैक रंग का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो ये रहा आपका सर्कल विथ सेंटर ओ, ठीक है। चलिए ये आ गया सेंटर सर्कल। सर्कल जैसे लग नहीं रहा पर काम चला लो अब मुन्ना, क्या कर सकते हैं। फिर टीपी और टीक्यू दो टेंजेंट्स हैं, तो टीपी और टीक्यू, तो ये रहा पॉइंट टी, इधर से आपने क्या करना है, टीपी बनाना है, इधर से आपने बनाना है टीक्यू, ठीक है। ये बन गए टीपी और टीक्यू, टीपी टीक्यू, ठीक है। चलो अब ये centre O from external point T, prove that P T Q. अब पी टी क्यू जो एंगल है it is twice angle O P Q, तो पहले एंगल ओ पी क्यू का निर्माण कर लेते। तो ये रहा ओ, इधर है P और इधर आ जाएगा Q। थोड़ा और अगर मैं इसको शिफ्ट करके लिखूं तो ये आ गया Q, ठीक है। तो आपको क्या प्रूफ करना है, आपको प्रूफ करना है कि PTQ is twice angle OPQ। तो पहले PTQ भी हमें यहाँ पे पूरा दिखना चाहिए, ठीक है। तो ये पूरा इसका डबल है, ठीक है। अब यहाँ समझने का प्रयास करें, ठीक है। समझने का प्रयास आपको ये करना है कि ये इसका डबल होगा कैसे। और अगर मैं आपको थोड़ा पीछे लेके जाऊं तो आपको याद आएगा कि आपने एक चीज प्रूफ करी थी यहाँ पे, या रिमार्क्स में पढ़ा था पिछली थ्योरम के, कि भैया जो ये एंगल होता है ये क्या होता है, बाइसेक्ट किया जाता है बाय द वह लाइन जो कि एक्सटर्नल पॉइंट को सेंटर से जोड़ती है। तो अगर मैं O को T से जोड़ दूं, जस्ट एज एन एक्सपेरिमेंट अगर मैं O को T से जोड़ने का प्रयास करूं, तो भाई हमारा तो यही मानना है कि जनाब ये दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, ये हमने थ्योरम में भी पढ़ा है, ठीक है। तो अगर ये दोनों एंगल आपस में बराबर हैं और अगर जो मैं इस वाले छोटे वाले एंगल को इसके बराबर प्रूफ कर पाया तो मेरा काम हो जाएगा। समझ रहे हैं आप क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे? मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि अगर मैं इस छोटे ट्रायंगल को या इस एंगल को इस एंगल के बराबर प्रूफ कर पाया तो क्योंकि ये बाइसेक्टर है तो वो डबल तो हो ही जाएगा, ठीक है। चलिए कैसे प्रूफ करेंगे इसको? सर एंगल्स को प्रूफ करने के लिए हमें या तो कॉन्ग्रुएंसी है हमारे पास या फिर सिमिलैरिटी है। तो हो सकता है यहाँ पे सिमिलैरिटी हमारी हेल्प कर दे, अगर वो कर देगी तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं करेगी तो फिर थोड़ा जीवन में दुख तो होगा ही। चलिए सोचिए, यहाँ पे एक और चीज जो आपके पक्ष में गिरती है वो ये कि आपके पास दो थ्योरम अवेलेबल है। पहली जो कहती है कि radius is perpendicular to the tangent at the point of contact, तो आप यहाँ पे OPT के बारे में कह सकते हैं कि वो 90 डिग्री होगा। दूसरा जो आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज मिल जाता है वो ये कि लेंथ ऑफ टेंजेंट्स क्या होती है, बराबर होती है किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से। तो चलिए अब हमें यहाँ पे प्रयास करना है, देखते हैं किस कॉन्सेप्ट के तहत हम इसको प्रूफ कर पाते हैं। देखो सबसे पहले अपन लिख लेते हैं यहाँ पे गिवन। तो गिवन हमारे पास हो जाएगा क्या, a circle with centre O, ये तो है ही, ठीक है, a circle with centre O, ये पहली चीज है, ठीक है। इसके बाद आपने क्या दो टेंजेंट बनाए हैं, तो आप लिख दो टू टेंजेंट्स, तो T W O two tangents, very good. समझ नहीं आ रहा है अंग्रेजी पढ़ा रहे हैं कि मैथ्स पढ़ा रहे हैं, चलिए खैर करना तो पड़ेगा। तो दो टेंजेंट हैं टीपी एंड टी क्यू, आपको क्या प्रूफ करना है, ब्रैकेट में लिख दो टीपी एंड टी क्यू।
और इसके बाद आ जाएगा हमारा सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट टू प्रूव। तो टू प्रूव को मैं यहाँ लिख देता हूँ टीपी करके। टू प्रूव है angle P T Q is equal to twice angle O P Q, ठीक है, ये आपने प्रूव करना है। अब क्या बच गया सर, कुछ कंस्ट्रक्शन आप कर रहे हैं क्या? तो देखिए कंस्ट्रक्शन यहाँ पे जो हुआ है फिलहाल वो हुआ है ओ से लेकर टी को ज्वाइन करने का। तो वैसे कुछ खास मेजर कंस्ट्रक्शन तो नहीं किए हैं, फिर भी लिख देते हैं कंस्ट्रक्शन। क्या लिखोगे आप, ज्वाइन ओ टू टी। चलिए ये भी हो गया। अब आ जाते हैं फुल एंड फाइनल हमारे प्रूफ की तरफ। तो प्रूफ को हम स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि हमें प्रूफ करना है यहाँ पे, तो हम प्रूफ ही लिखते हैं। अगर ऐसा कुछ होता है कि बताना है तो हम सॉल्यूशन भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आप लिखोगे सबसे पहले इन ट्रायंगल, या एक काम करो, हाँ यहाँ पे लिख दो इन ट्रायंगल पी टी क्यू, ठीक है। देखो मेरा विचार क्या कह रहा है, मेरे मन में जो विचार आया अभी आपसे बात करते करते और सवाल को देखते देखते, कि ये जो एंगल है ना टी पी क्यू, ये वाला एंगल, ये दोनों ट्राय दोनों जो एंगल जो हमें प्रूफ करने उसका रिश्तेदार है। इस तरफ इन दोनों को जोड़ने पे 90 आएगा तो ये रिश्तेदारी हो गई, इस तरफ ये तीनों एंगल मिला के एक ट्रायंगल फॉर्म कर रहे हैं तो ये रिश्तेदारी हो गई। तो कुल मिला के दोनों के बीच में कुछ ना कुछ कनेक्शन तो है जो कि हमें यहाँ पे हेल्प जरूर करेगा। चलिए इन ट्रायंगल पी टी क्यू मैं बोल रहा हूं सबसे पहले कि T P is equal to T Q. Sir आपने क्या बोला? सर, सर ने बोला कि T P is equal to T Q होगा। क्या कोई इसकी वजह बता सकता है? सर टीपी और टी क्यू टेंजेंट्स हैं, वेरी गुड, वो तो हमें भी पता है, पर वो क्या है, वो इक्वल है ऐसा हम लिख रहे हैं। और वजह क्या है सर, हमने एक थ्योरम पढ़ी है जो कहती है कि यदि आप एक्सटर्नल पॉइंट से कोई दो टेंजेंट बना रहे हैं सर्कल की तरफ, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट तक, जो कि यहाँ पे पी और क्यू है, वहां तक पहुंचते पहुंचते उन दोनों की लंबाई बराबर होगी, उसके पार का हमें फर्क नहीं पड़ता, पर वहां तक पहुंचते पहुंचते लंबाई बराबर होगी। ठीक है, अब एक ट्रायंगल में यदि दो साइड्स बराबर है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि angle T P Q would be equal to angle T Q P? क्या ये होगा? अब सर ये कैसे होगा? तो देखो एक ट्रायंगल में यदि दो साइड्स बराबर हों तो उनके अपोजिट एंगल्स बराबर होते हैं। ये नियम कक्षा नवी में आप पढ़ चुके हैं कि angles opposite Two equal sides are equal. तो अब यहाँ पे लिख रहे हो angle opposite to equal sides, और ये दोनों इक्वल है, ये आपने पहले ही बता दिया। आप चाहें तो इन दोनों को x नाम दे सकते हैं, ठीक है। क्या नाम दिया हमने दोनों को? X, मतलब जो भी वैल्यू थी इनकी उनको हम x के रूप में दर्शा रहे हैं, ऐसा हम कहना चाह रहे हैं। चलिए ये आपका इधर से हो गया बंटवारा, मतलब आपने पार्टीशन कर दिया। एक बार दोबारा कर देते हैं, ये लीजिए। अब आ जाते हैं दूसरे पक्ष में, वहां पे हम क्या लिखेंगे सर? वहां पे हम लिख रहे हैं कि इसी ट्रायंगल में एंगल टी पी क्यू, आप क्या बोल रहे हैं सर? हम बोल रहे हैं कि इन तीनों एंगल्स को जोड़ने पे कौन कौन से, एक तो टी पी क्यू, ठीक है, दूसरा होगा टी क्यू पी और तीसरा होगा पी टी क्यू, जो कि हमारे सवाल का मुख्य एंगल है, मतलब ये हीरो है। तो हीरो की एंट्री थोड़ी लेट से होती है पिक्चरों में भैया, तो यहाँ पे भी देखो अभी आए हैं जनाब। तो एंगल पी टी क्यू यहाँ पे आ गया, ये दोनों एंगल आपने अभी बराबर प्रूफ किए हैं, इन दोनों का आपने एक्स नाम दिया है। तो कुल मिला के आप बोल सकते हो x plus x plus angle P T Q is equal to 180 degree, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि 2x is equal to 180 degree minus angle P T Q. ये 2 को हम अगर डिवीजन में भेज दें तो आप बोल सकते हो x is equal to 90 degree minus half angle P T Q. कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। क्या किया आपने सर? आपने जो 2 था उसको डिवीजन में भेज दिया, 180 का आधा हो जाएगा 90 और माइनस पी टी क्यू नेगेटिव रहेगा और ये 2 डिवीजन में आ जाएगा तो आप उसको हाफ लिख दोगे। ये तो एक तरफ हो गया, ठीक है। ये आपने ट्राई वो जो लाइन है ना पी क्यू, उसके इस तरफ का मामला संभाल लिया। अब जरा उस तरफ वाले पे आ जाओ जहां पे एंगल ओ पी क्यू भी है, उसकी हम बात कर लेते हैं। तो सर उसकी बात करने के लिए पहले तो यहाँ पे थोड़ी सी जगह बनाई जाए कुछ इस प्रकार, ठीक है। चलिए जगह बन गई है थोड़ी सी, इतने में हमारा काम हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं होगी तो हम यहाँ से कुछ साफ सफाई करके लिखेंगे। तो अब यहाँ पे हम आपसे क्या कहना चाह रहे हैं कि आप लिखेंगे angle O P T is equal to 90 degree और इसका रीजन होगा radius is always perpendicular to tangent, ठीक है। दिख रहा है भैया सबको, कोई दिक्कत तो नहीं? अगर आपको नहीं दिख रहा है तो एक काम करें, मैं आपको बोल दे रहा हूं, आप लिख लें फटाफट कि यहाँ पे हम क्या लिखवाना चाह रहे हैं कि radius is always perpendicular to tangent, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। एक काम करो यहां लिख लो ऊपर, तो angle O P T is equal to 90 degree. वजह बहुत सिंपल है कि रेडियस सदैव ही टेंजेंट के परपेंडिकुलर होगा। अब ये जो ओ पी टी एंगल है जिसको हम अभी प्रकाश में लाए हैं, उसके दो हिस्से हैं, एक है ओ पी क्यू दूसरा है पी, तीसरा दूसरा है क्यू पी टी या फिर टी पी क्यू, जो भी आप लिखे, ठीक है। इन दोनों को जोड़ने पे ही आपको मिल रहा था 90 डिग्री। अब इनमें से एक का नाम आपने पहले ही x रख दिया है, ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, इक्वल टू 90 डिग्री। तो कुल मिला आपको मिल गया कि भैया angle O P Q plus X is equal to 90 degree, ठीक है। अब आप अगर यहाँ पे x की वैल्यू निकालना चाह रहे हैं तो वहां से आपको x की वैल्यू क्या मिलेगी, 90 डिग्री माइनस एंगल OPQ। ये क्लियर है। आप चाहें तो मैं यहाँ इरेज कर देता हूँ चीज़ों को ताकि लिखने की जगह मिल जाए, क्योंकि ये वाला पक्ष हमने पहले ही कर लिया है। ज्वाइन हटा दो। चलो क्या बोला गुरुजी आपने, तो गुरुजी बोल रहे हैं भैया कि देखो जो x की वैल्यू है यदि मैं वो निकालने का प्रयास करूं तो वो हो जाएगा 90 डिग्री माइनस एंगल OPQ। अब x की दो वैल्यूज, एक ये दूसरी ये, दोनों आपस में क्या होंगी सर, x की वैल्यू है तो आपस में बराबर ही होंगी। तो अब आप यहाँ पे नया अध्याय शुरू करेंगे जहां पे आप ये कहेंगे कि जजमान 90 degree minus half angle OPQ T minus, माफ कीजिएगा PTQ is equal to 90 degree minus angle OPQ। Maths का टीचर नहीं तो एक आध दिन पंडित तो बन जाएंगे हम, मंत्र वंत्र पढ़ लेंगे, क्या बोलते हो। चलो अब देखो ना दोनों तरफ 90 से 90 कैंसल, क्या बच गया है, तो सर बचा यहाँ पे फिलहाल अभी सिर्फ इतना सा पार्ट है कि पहले तो इसको क्लीन कर दीजिए क्योंकि ये हमारे काम का अब नहीं रहा, आपने ये लिख लिया होगा। चलिए यहां देखिए, तो अब यहां पे क्या होगा, half of angle P T Q is equal to minus angle O P Q. दोनों के आगे माइनस साइन है इसलिए दोनों के माइनस साइन हो जाएंगे कैंसल। क्या बचेगा, half angle P T Q is equal to angle O P Q. आप ये जो हाफ का टू वहां भेजेंगे आपको मिलेगा एंगल पी टी क्यू, ठीक है, is equal to twice of angle O P Q. चलिए कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई कठिनाई बिल्कुल नहीं sir. P T Q is <clears throat> twice of angle O P Q, वो हमें साबित करना था, वो हमने भली भांति कर दिया। हो सकता है क्योंकि ये एग्जाम्पल है तो जब आप टेक्स्ट बुक में देखें तो आपको ये थोड़ा छोटा दिखाई दे इन टर्म्स ऑफ स्टेप्स, परंतु यहाँ स्टेप्स में क्लैरिटी नहीं होगी अगर तो फिर समस्या हो सकती है। इसलिए मेरा सुझाव है हमेशा जब भी कोई सवाल सॉल्व करें तो कोशिश करें कि पूरी क्लैरिटी के साथ सवाल सॉल्व हो ताकि आपको हर एक स्टेप समझ में आए। एग्जाम्पल में जैसे कई बार होता है ना कि हाँ बोल देते हैं ये चीज़ होगी पर ब्रैकेट में रीजन नहीं है या डिटेल में एक एक स्टेप नहीं है तो फिर आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वो चीज़ ना हो इसलिए थोड़ा सा लेंदी हो गया ये उत्तर, वैसे इतना लेंदी है नहीं। चलिए अब यहाँ पे अगर आपको समझ आ गया हो तो आपकी आज्ञा से स्क्रीनशॉट ले लिया अगर आपने हो तो लीजिए, और हट जाता हूं मैं। अब तो सब क्लियर दिख रहा होगा। वापस आ जाते हैं हम और हम करेंगे स्क्रीन को क्लियर।
अगला है एग्जाम्पल थ्री, ये और अच्छा सवाल है। PQ is a chord of length 8 centimetre of a circle of radius 5 centimetre, ठीक है। The length, the tangents P and Q intersect at point T, ठीक है। और आपसे क्या बोल रहा है, find the length of TP। आपके सहायता के लिए आपको चित्र यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। देखो अब यहाँ पे सबसे पहली बात, यहाँ पे कौन कौन सा कॉन्सेप्ट यूज होगा सर? कॉन्सेप्ट नंबर एक कि टेंजेंट, अगर एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट आ रही हैं तो उनके एंगल बराबर होंगे। कॉन्सेप्ट नंबर दो जो कि ये कहता है कि radius is perpendicular to tangent. Concept number तीन जो यहाँ पे यूज यूज होगा वो होगा अबाउट आइसोसेलेस ट्रायंगल्स, ठीक है। उनके बारे में भी थोड़ी सी चर्चा यहाँ पे हम करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले यहाँ पे आप क्या करोगे, देखो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखोगे आपका गिवन पार्ट। तो गिवन पार्ट में क्या क्या आ जाएगा, और हाँ इस सवाल को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, ठीक है। एक में आप सिमिलैरिटी यूज करते हैं, दूसरे में आप पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं। लेकिन वो जो दो तरीके हैं वो स्टार्टिंग में दोनों में सेम होता है, बीच में जाके ऐसी एक राह में तो चौराहा आता है जहां, यानी दो राह कह सकते हैं हम, क्योंकि दो राह आती हैं, तो दो राह आता है जहां पे आपको चूज करना पड़ता है कि यहां से ये वाली अप्रोच लेनी है या फिर ये वाली, वो मर्जी आपकी है, ठीक है। देखिए गिवन में आप क्या क्या लिखेंगे, a circle with centre O, with centre O, ठीक है। चलिए उसके बाद और क्या लिखेंगे आप, तो उसके बाद आप लिखेंगे दो दो टेंजेंट्स हैं और एक कॉर्ड है, तो आप लिखोगे PQ is a chord, एक चीज आपने ये मेंशन कर दी, ठीक है। दूसरी चीज आप क्या मेंशन करेंगे सर, दूसरी चीज हम ये मेंशन करेंगे कि TP and TQ, TP and TQ are tangents. लंबाई मेंशन नहीं करेंगे आप तो भी कोई दिक्कत नहीं, जहां रेडियस नहीं लिखा है, कॉर्ड की लेंथ नहीं लिखी है तो कोई बात नहीं, पर जो जो चीजें उपलब्ध है उन्हें मेंशन ना करना एक बहुत बड़ी भूल हो जाएगी। मतलब देखो आप ये नहीं बता रहे हैं कि टेंजेंट की लंबाई कितनी है चाल से, पर आप यही नहीं बताएंगे कि एक टेंजेंट भी मिली है, तो फिर दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो यहां पे आप क्या लिख रहे हो, आर टेंजेंट्स, चलिए जेंटस, टेंजेंटस, चलिए ये हो गया, सर्कल बता दिया आपने, आपने बता दिया टेंजेंट से। अब आप क्या करोगे, अब सर हमें बेसिकली प्रयास करना है, एक सबसे पहला काम पता है हमें क्या करना है, इस ट्रायंगल को ठीक है, इस ट्रायंगल के बराबर या सिमिलर प्रूफ करना है, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है, माफ कीजिएगा। कैसे करेंगे सर? एक तो टी आर हो गई कॉमन, वेरी गुड। दूसरी चीज सर टीपी और टीक्यू हो गए बराबर, वेरी गुड। तीसरी चीज बेसिकली होगी कि ये वाला एंगल इसके बराबर, परंतु कोई भी क्राइटेरिया के तहत ये दोनों को आप यूज नहीं कर सकते। हालांकि क्योंकि देखो यहाँ पे आपका एस एस नहीं बन पाएगा, आपका कोई भी क्राइटेरिया नहीं बन पाएगा, लेकिन हालांकि आपने अगर इसका थ्योरम जो हमने यूज किया है ना कि दो टेंजेंट बराबर होती है, वहां पे एक रिमार्क पढ़ा था आपने कि जो टेंजेंट के पॉइंट को सेंटर से जोड़ती है वो एंगल को भी बाइसेक्ट करती है, एंगल बाइसेक्टर होती है, आपको याद होगा, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? जी सर, रिमार्क में पढ़ा था कि वह लाइन सेगमेंट जो सेंटर को एक्सटर्नल पॉइंट से जोड़ती है टेंजेंट वाले, वो होती है एंगल बाइसेक्टर। उसका लॉजिक क्या है बेसिकली, आप चाहें तो प्रूव भी कर सकते हैं कि ये वाला ट्रायंगल इस नीचे वाले ट्रायंगल के कॉन्ग्रुएंट है, जो कि आपने थ्योरम को प्रूव करते करते किया ही होगा। तो हम शुरू वहीं से करेंगे, ठीक है। कंस्ट्रक्शन की फिलहाल कोई आवश्यकता है नहीं, सब कुछ सवाल में दिया ही हुआ है। प्रूफ हम यहाँ पे वैसे भी पता है हमें फाइंड करना है, तो कुछ प्रूफ तो करना नहीं, तो हम सीधा शुरू करेंगे यहाँ पे सॉल्यूशन से, ठीक है। आप चाहें तो टू फाइंड करके लिख सकते हैं length of TP. In triangle OTP, OTP देखो आया कि आपके फोन पे, अरे ये वाला ओटीपी जो मैंने यहाँ लिखा है, पता चला फोन का एसएमएस चेक कर रहे हैं कि सर ओटीपी तो नहीं आया, तो ओटीपी और ओटीक्यू लिख लो, एक काम करो सेम पैटर्न में ही काम करते हैं ना, काहे अलग करना है भैया, ठीक बा। चलिए सबसे पहले क्या बोलोगे सर, सबसे पहले हम बोलेंगे OP equal to OQ क्योंकि एक ही सर्कल के रेडियस है, वेरी गुड, ठीक है। दूसरी चीज हम ये बोलेंगे OT equal to OT क्योंकि कॉमन है, वेरी गुड। तीसरी चीज हम क्या बोलेंगे कि TP या PT is equal to QT। और अब की बार क्या वजह रहेगी सर, वजह रहेगी कि ये है थ्योरम 10.2 के तहत बराबर, जो कहती है कि यदि किसी बाहरी पॉइंट से कोई टेंजेंट आ रही है, दो टेंजेंट आ रही है, दोनों की लंबाई बराबर होगी, दो ट्रायंगल में तीनों साइड्स बराबर, तो मतलब ट्रायंगल्स क्या हो जाएंगे सर, कॉन्ग्रुएंट। तो ट्रायंगल हो गए OTP is congruent to triangle OTQ, reason S S S. अब यहां पे आ रहा है इंपॉर्टेंट निर्णय, तो by CPCT angle OTP would be equal to angle OTQ। क्या लिखोगे यहां पे ब्रैकेट में रीजन CPCT, ठीक है। और इसी को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करके यहां पे लिख रहा हूं कि therefore RTP क्या बोला सर आपने? आपने बोला sir R T P is equal to R T Q, same he angle है, बस नाम थोड़ा चेंज कर दिया। अच्छा, ऐसा करने की कोई विशेष वजह? तो सर ऐसा करने की विशेष वजह है कि अब आप जिस ट्रायंगल पे कूद रहे हैं उन ट्रायंगल्स में आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। बिल्कुल ठीक। तो in triangle R T P and triangle R T Q, sir ये समझ नहीं आया कौन से दो ट्रायंगल की चर्चा कर रहे हैं आप। देखो मेरे भाई, मैं कर रहा हूं अब आर टी क्यू, मतलब अगर मैं अलग से हाईलाइट करूं, कलर थोड़ा चेंज करके, तो अब मैं आ रहा हूं इन दोनों ट्रायंगल पे। तो ये हो गया एक ट्रायंगल और इधर नीचे हो गया दूसरा ट्रायंगल। अगर मैं इसकी शेडिंग भी कर दूं तो ये रहा हमारा पहला ट्रायंगल और जे रहा दूसरा ट्रायंगल। ठीक है, अब इसमें क्या लिखोगे? सबसे पहले सर सर्वप्रथम हम लिखेंगे T R equal to T R, क्योंकि वो कॉमन है। वेरी गुड। उसके बाद आप लिखोगे कि भैया ये जो एंगल है R T P is equal to angle R T Q, ये आपने प्रूव्ड किया है पहले से ही। ठीक है, उसके बाद आप लिख सकते हो फिर से कि T P equal to T Q, और अब की बार भी वही वजह होगी कि थ्योरम 10.2 कहती है कि अगर किसी बाहरी पॉइंट से कोई दो टेंजेंट को छोड़ा गया है सर्कल की तरफ तो वो बराबर होंगी। दो ट्रायंगल, एक साइड बीच वाला एंगल, एक और साइड, तो ट्रायंगल्स क्या होंगे सर? ट्रायंगल्स हो जाएंगे यहाँ पे आपके कॉन्ग्रुएंट। तो आप लिखोगे triangle R T P is congruent to triangle R T Q, वजह होगी एस ए एस। अब अगर मैं आपको ईमानदारी से बताऊं तो इसके बाद आपको मिलेगा सीपीसीटी से R P is equal to R Q, और रीजन क्या होगा? सीपीसीटी। और अगर आप अपनी टेक्स्ट बुक में देखेंगे तो ये पूरी जो महाभारत मैंने यहाँ लिखी है उसको चार लाइनों में पैराग्राफ के रूप में थोड़ा सा एक्सप्लेन करके छोड़ दिया गया है, पर यहाँ मैंने आपको एक एक स्टेप के हिसाब से बताया कि कैसे चीजें बराबर हो रही हैं। तो यहाँ पे R P equal to R Q ये हो गया। अब इसके बाद फिर से एक नया अध्याय जुड़ेगा इसमें, वो नया अध्याय किसके बारे में होगा? तो जनाब वो होगा आपके आर पी क्यू के बारे में। तो देखो जो पी क्यू है वो हो जाएगी R P plus R Q, और दोनों आपस में बराबर हैं। तो आप अगर इसको 8 मान रहे हैं तो आर पी प्लस आर पी हो जाएगा, because R Q और आर पी क्या कर दिया आपने आपस में बराबर कर दिए। तो बेसिकली आर पी की लेंथ कितनी? 4। तो यहां से therefore R P is equal to four centimetre. तो बेसिकली ये पूरी जो मेहनत थी जो आपने करी यहाँ पे, वो केवल यह साबित करने के लिए कि यह दूरी आठ सेंटीमीटर है, ठीक है। और एक और चीज जो यहाँ पे आप साबित कर पाएंगे वो ये कि ये जो एंगल है ना, ये 90 डिग्री के बराबर है। सर आपको कैसे पता? तो आपने दोनों ट्रायंगल को वैसे भी कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया है, बस आप वहां पे आप ये भी लिख देंगे कि भैया T R P is equal to T R Q, reason वही है सी पी सी टी, तो देयरफॉर आप क्या बोलोगे, angle T R P is equal to 90 degree, ठीक है, क्योंकि दो एंगल को जोड़ने पे जो कि आजू बाजू में है उनको जोड़ने पे 180 आ रहा है, दोनों होंगे बराबर तो एक 90 दूसरा भी 90। अब ये 90 वाला एंगल और ये साइड की लंबाई जो मिली, यही हमारे सवाल का पूर्ण जवाब है। ये आपको क्लियर कर देता हूं मैं, ठीक है। चलिए, और वो करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे अगर आपको कुछ लिखना है तो लिख लो, क्योंकि मैं पूरी स्क्रीन क्लियर करने वाला हूँ और नया स्टार्ट करने वाला हूँ, ठीक है। चलिए लिख लिया आपने, अब मैं स्क्रीन क्लियर कर दूं या फोटो या भी जो भी स्क्रीनशॉट लेना है वो ले लिया। अब आ जाओ यहाँ पे वापस, क्या सीखा हमने पिछली पूरी मेहनत से कि सर जे लंबाई है चार और जे एंगल है नब्बे, ठीक है। तो सबसे पहले इसी ट्राइंगल पे आ जाओ, in triangle R O P रोप, देखा आपको? <clears throat> जी सर, मैं कह रहा हूं कि angle O R P is equal to 90 degree, कहीं कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं सर, आपने अभी प्रूफ किया था कि टी आर पी है 90, तो उस तरफ वाला भी कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, बिकॉज है तो वो स्ट्रेट लाइन। उसके तहत O R square plus O R P square is equal to P O square. Values रखो तो ओ आर स्क्वायर तो आपको पता नहीं है तो ब्लैंक जाएगा, आर पी स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर, मतलब सॉरी चार का स्क्वायर, क्योंकि आर पी की वैल्यू आपने चार निकाली है, और ये पांच स्क्वायर। इसको सॉल्व करोगे ओ आर स्क्वायर आएगा नाइन, ओ आर की वैल्यू आएगी तीन, कतनी? तीन, ओ से लेकर आर तक की दूरी है तीन। चलिए अब आ जाओ दूसरे राइट ट्रायंगल पे, ये तो पहला था, इसके बाद एक और राइट ट्रायंगल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। वो ट्रायंगल कहां पे आएगा? तो सर वो ट्रायंगल आएगा, आप लिखते हो कि now in triangle OPT, ध्यान रखना भैया ओपीटी की बात हो रही है अब, ठीक है। ओपीटी में क्या होगा सर? ओपीटी में सबसे पहले लिखोगे कि भैया OP is perpendicular to PT, वजह क्या होगी कि रेडियस हमेशा परपेंडिकुलर टू टेंजेंट, ठीक है, अब इन दोनों ट्रायंगल की यदि हम चर्चा करें तो आपने कहा OP is perpendicular to tangent, मतलब यहाँ पे क्या लग जाएगी पाइथागोरस थ्योरम, तो OP square plus PT square is equal to कितना सर, वो हो जाएगा इक्वल टू कितना हो जाएगा भैया OT square. ऐसा क्यों? क्योंकि ये है हाइपोटेन्यूज, ये दोनों साइड्स हैं। अब OP square आपको पता है पांच, ठीक है, PT square आपको नहीं पता, वही आपको निकालना है, तो PT को नाम दे दो x, तो आपने क्या बोला plus x square. And what is OT square, तो सर O से लेकर T तक की दूरी है ये पूरा OT, इसमें इस वाले पार्ट को हम y मान लेते हैं, तो अगर ऐसे देखें तो OT square हो जाएगा y प्लस थ्री का होल स्क्वायर। ठीक है, अब यहां देखो फाइव स्क्वायर प्लस, मतलब आप लिख चाहना लिखना चाहें तो लिख सकते हैं पच्चीस plus x square plus y square plus two three जा प्लस नाइन प्लस टू थ्री जा सिक्स वाई। ठीक है, तो पच्चीस plus x square is equal to y square plus nine plus six y, a plus b का होल स्क्वायर। अब यहां पे आपके पास एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के रूप में दो वेरिएबल हैं, क्या करोगे सर, एक और ट्रायंगल है जो कि अब तक हमने एक्सप्लोर नहीं किया है और वो है ये वाला, बिल्कुल ठीक। यहां पे फिर आप लगा सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम। ठीक है, तो यहां पे आप एक काम करें, उसको मैं यहां लिख देता हूं ताकि हमारा कंटिन्यूटी बना रहे। ठीक है, तो यहां पे आप लिख रहे हैं डायरेक्टली, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं कि O R is equal to three, जगह थोड़ी बन जाएगी, तो in triangle R T P क्या था सर, एंगल ओ आर पी की जगह आप लिख दोगे एंगल टी आर पी कितना है सर 90 डिग्री, मतलब पाइथागोरस यूज करने का पूरा पूरा आपके पास ऑप्शन। तो देखो यहाँ पे वाई स्क्वायर दिया है, फोर दिया है और एक्स दिया है, तो तीन साइड्स आपकी आ गई एक्स वाई और फोर, जिसमें एक्स है आपका हाइपोटेन्यूज, तो y square plus four square is equal to x square. तो आप लिख सकते हो वाई स्क्वायर प्लस सोलह is equal to x square. अब ये जो एक्स स्क्वायर की वैल्यू आई है इस तरफ वाले ट्राइंगल से, वो मैं यहां पे लगा सकता हूं। तो जब आप इस सवाल को सॉल्व करेंगे तो पहले ये वाला ट्राइंगल ले लेना, फिर उसके बाद ये वाला ट्राइंगल ले लेना इन अ फ्लो, उसके बाद फाइनली इस पे आना। ठीक है, चलो तो आपने लिखा 25 प्लस एक्स स्क्वायर की जगह आएगी उसकी value which is y square plus sixteen is equal to y square plus nine plus six y.
ठीक है, अब क्योंकि दोनों तरफ वाई स्क्वायर है तो आप क्या करोगे, इसको सर कैंसिल कर देंगे, तो वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल। 25 और 16 जोड़ने पे कितना हो जाता है सर, छः हो जाएगा, छः और पाँच ग्यारह, तो आप जोड़ोगे 25 और 16 जोड़ने पे 25 और 10 35 और 6 हो जाएगा 41। बिल्कुल सर, माइनस नौ कर दो लगे हाथ तो आपको मिल जाएगा सिक्स वाई। इकतालीस में से अगर 9 गया तो 32 बचेगा, कितना बचेगा 32। तो 32 by six is the value of y. Cancel करोगे तो आपको कितना मिलेगा 2 के टेबल से, तो सर सोलह बटे तीन। ये किसकी वैल्यू, ये y की वैल्यू है। सवाल क्या पूछ रहा है, सवाल ने तो x पूछा है, तो क्या करोगे सर, इसको यहां रिप्लेस कर देते हैं, x की वैल्यू मिल जाएगी। बिल्कुल ठीक, तो जब आप सोलह बटे तीन को रिप्लेस करोगे आपको क्या मिलेगा कि सर सोलह बटे तीन का होल स्क्वायर प्लस सोलह, क्योंकि एक्स स्क्वायर फोर स्क्वायर था, is equal to x square. रखो वैल्यू सर, अगर हमने वैल्यू रखी यहाँ पे तो हमें मिलेगा यहाँ पे सोलह का स्क्वायर प्लस अपॉन थ्री का square that is nine plus सोलह is equal to x square. क्या करोगे सर, एलसीएम लेना पड़ेगा, बिल्कुल ठीक। तो अब आप एलसीएम लेंगे तो आपको क्या क्या मिलेगा, अब देखो कैलकुलेशन थोड़ा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। तो अगर आप 16 कॉमन ले लें, अंदर बचेगा एक सोलह बटे नौ प्लस एक is equal to x square, यही होगा ना। 16 स्क्वायर था तो आपने 16 कॉमन लिया तो स्क्वायर में से एक गया एक बचा, वहां पे पूरा का पूरा 16 था जिसको आप 1 कर देंगे। एलसीएम लोगे तो 16 और 9 हो जाएगा 25, तो 16 इंटू पच्चीस बटे नौ is equal to x square. और अगर आप गौर से देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे तो ये सारी वैल्यूज परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। 16 चार का स्क्वायर, 25 पांच का स्क्वायर, 9 का 9 है 3 का स्क्वायर। तो जब आपको अगर x की वैल्यू निकालनी है सबका स्क्वायर रूट करना ही पड़ेगा, तो क्यों ना डायरेक्टली लिख दें, लिख दें कि 16 का स्क्वायर 4, 25 का 5, 9 का 3, इसकी वैल्यू हो गई x के बराबर। तो इस स्टेप के बाद आपने स्क्वायर रूट डायरेक्टली मेंशन कर दिया, पांच चौके हो जाएगा 20, तो आपका जवाब आएगा बीस बटे तीन, ट्वेंटी बाय थ्री। कैलकुलेशन थोड़ी ज्यादा है, समय थोड़ा ज्यादा लगा मुझे, मैं इस बात से बिल्कुल मना नहीं करूंगा, लेकिन ईमानदारी से बताऊं तो ये सवाल जब आप एक बार सॉल्व कर लेते ना, जैसे मेरे को तो हर एक डिटेल में स्टेप बताना था, पर जो व्यक्ति इसको एक बार कर लेता है फिर उसके लिए ये ज़्यादा समय वाला सवाल नहीं रह जाता है। हालांकि मेरी तो आदत है, क्योंकि मुझे तो पूरे डिटेल में समझाना पड़ेगा, कहीं अगर कोई एक भी स्टेप मिस हो गया तो फिर आप मुझे बहुत ही प्यार मोहब्बत से कुछ बोलेंगे जो कि बुरा लग जाएगा। बेहतर है कि क्या करें अपन, काय को बोलें, रिस्क विस्क नहीं लेने का है, पूरा प्रॉपरली सॉल्व करने का, ठीक है। चलिए समझ में आ गया आपको। अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए, फिर हम इसका दूसरा मेथड देखते हैं जहां पे हम सिमिलैरिटी का इस्तेमाल करके सॉल्व करते हैं। चलिए अब यहाँ पे स्क्रीन करेंगे हम क्लियर, ठीक है। हमारे पास क्या क्या आ गया था पिछले वाले से, तो सर ये चीज़ें मालूम चल गई थी हमको कि ये एंगल है 90 डिग्री, ये एंगल होगा इस एंगल के बराबर, ठीक है। और क्या मालूम है आपको? और तो कुछ नहीं मालूम, बिल्कुल नहीं सर। अब सर यहाँ पे जो रेशियो निकालना है वो कहाँ से निकलेगा, तो उसके लिए आपने यूज करनी है सिमिलैरिटी। सर कौन से दो ट्राइंगल, एक तो ये वाला ट्राइंगल ORP, दूसरा आपने यूज करना है कौन सा ट्राइंगल, दूसरा आपने यूज करना है OTP, ठीक है। इन दोनों ट्राइंगल्स को यदि हम सिमिलर प्रूव कर पाएंगे तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो इन दोनों को सिमिलर प्रूव करना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत आसान है, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको एक एंगल कॉमन दिख रहा होगा, बस दूसरा एंगल सोचना है और आपका काम हो जाएगा। चलो बताओ मुझे दूसरा एंगल कौन सा होगा। देखो मैं लिखना स्टार्ट करते हैं कि भैया इन ट्रायंगल OTP, कब से OTP चल रहा है, एंड ट्रायंगल ORP, लिख रहा हूं मैं सबसे पहले कि भैया एंगल R O R O P, या नहीं पहले OTP का लिखा है तो पहले एंगल भी OTP का लिखो। तो angle TOP is equal to angle ROP, और वजह बहुत सिंपल है, दोनों है कॉमन, ठीक है। अब उसके बाद क्या करोगे सर, उसके बाद जो आपने बोला सवाल ये था कि भैया ORP है 90 डिग्री, आप प्रूफ कर चुके हो, ये हो जाएगा बराबर किसके, ये हो जाएगा बराबर OPT के। सर कौन सा एंगल बोला आपने, OPT, ऊपर देखो जहां पे रेडियस टेंजेंट को टच कर रहा है, तो आप क्या बोलोगे सबसे पहले यहां पे एक तो ये लिख दो कि भैया radius is perpendicular to tangent, और क्या लिख सकते हो, बस इतना काफी है। दोनों को आपने 90 डिक्लेयर कर दिया है, इसको आप पहले ही प्रूफ कर चुके हैं। तो दो ट्रायंगल में दो एंगल्स बराबर हो गए। ट्रायंगल्स क्या होंगे सर, अंग्रेजी में कहें तो सिमिलर, तो नाम सही कर लो पहले, T O P is similar to triangle. अब नेमिंग पे ध्यान देना, एंगल टी के बराबर कौन सा होगा सर, ओ के बराबर ओ है, ये तो श्योरिटी हो गई, ठीक है, और आर के बराबर पी है, ये भी श्योरिटी हो गई, तो बचा कौन, टी ओ आर, नहीं क्या नाम था उसका, टी ओ आर नहीं, एंगल का नाम क्या था, आर. सर यहां पे आ जाएगा ओ के बराबर ओ, तो बचा कौन, पी बचा है ना, तो टी के बराबर पी, ओ के बराबर ओ और आर के बराबर आर, आर के बराबर पी। चलिए ये हो गया। और रीजन क्या होगा, एंगल एंगल सिमिलैरिटी।
कहीं कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं सर। क्या किया आपने, देखो फिर से एक बार, ओ से ओ बराबर क्योंकि कॉमन है, पी से आर बराबर क्योंकि दोनों 90 है। लेकिन सर यहाँ पे जो पी है वो इस पी के बराबर क्यों नहीं है? क्योंकि देखो सवाल में देखो आपको दिख रहा होगा जो लाल वाला पी है वो कितना बड़ा है और हरा वाला पी कितना छोटा है, तो एंगल का नेमिंग सेम होने से बराबर नहीं हो जाते, वो कितना कवर कर रहे हैं, क्या उनका कितना कर्व है, उस पर भी डिपेंड करेगा बहुत कुछ, ठीक है। चलिए दोनों ट्रायंगल जब सिमिलर हो जाएंगे तो चीजों का रेशियो बराबर हो जाएगा। तो यहां पे आप लिखोगे TO upon PO is equal to OP upon OR is equal to TP upon PR। अब इसमें जो जो वैल्यू आपको पता है वो लिख देंगे, जो नहीं पता है वो पता लगा लेंगे। तो यहाँ पे लिखा मैंने CPST, TO की वैल्यू हमें नहीं पता, सवाल में नहीं दी गई है। PO की वैल्यू, सर PO की वैल्यू पता है पाँच, तो मैंने TO को ब्लैंक छोड़ दिया, PO को पाँच लिख दिया। OP की वैल्यू, OP की वैल्यू भी हो जाएगी पाँच, चलिए उसको भी लिख दिया। OR की वैल्यू, सर OR की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, ठीक है। कैसे? जब हमने पहले similarity congruency O sorry Pythagoras theorem use किया था तब, तो OR की वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी सवाल को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया पांच बटे तीन। अब TP की वैल्यू आपको सवाल नहीं बोलिए, निकाल के बताओ। और PR की वैल्यू, तो सर PR की वैल्यू भी हमने निकाली है चार, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पे पहला वाला रेशियो अगर मैं छोड़ दूं तो फिर मुझे मेरा काम होते हुए दिख रहा है। तो हम अगर इसको हटा देंगे तो five by three is equal to T P by four, पाँच चौके बीस बटे तीन is the value of TP. तो सर जो आपने इसके पहले मेथड किया था उसमें और इसमें कहाँ परिवर्तन आता है? तो देखो उसमें भी और इसमें भी दोनों में ये चीज जो है ना चार और ये तीन, इतना तो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने जो पहले वाले पार्ट में किया था जहां पे हमने OR की वैल्यू निकाल दी थी तीन यूजिंग पाइथागोरस, उसके बाद जो आपने पाइथागोरस यूज की है उसको यूज नहीं करना है। जहां पे OR की वैल्यू आ जाए, क्योंकि यहाँ पे OR को भी रखना है, वहां पे आपका ये वाला मेथड चालू हो जाएगा जहां पे आप दोनों ट्रायंगल्स को सिमिलर प्रूफ करेंगे, वरना उसके बाद अगर आप पुरानी अप्रोच से कंटिन्यू करना चाहें तो उससे भी कर सकते हैं, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल नहीं सर। चलिए अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो मैंने यहीं पे लिखा था इन ट्राइंगल ORP, जहाँ पे ORP की वैल्यू आई थी तीन, ठीक है। तो वही वाला काम करके आपको फिर सिमिलैरिटी प्रूफ कर अपना आंसर बताना है। चलिए यहाँ पे आप करेंगे स्क्रीन को क्लियर। अच्छा अगर किसी को स्क्रीनशॉट चाहिए तो भाई गुस्सा ना हो, ये लीजिए। यहाँ पे आपने सिमिलैरिटी का यूज किया, वहां पे आपने कॉन्ग्रुएंसी का इस्तेमाल किया था, दोनों के अपने अपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस आपको जो यूज करना है कर सकते नहीं। कॉन्ग्रुएंसी कहाँ किया, खाली पाइथागोरस तो यूज किया। चलिए कॉन्ग्रुएंसी पहले पहले किया, जो सर दोनों में ही करना पड़ेगा। और इसी के साथ आई थिंक हमारे यहाँ पे एग्जाम्पल्स हो जाते हैं समाप्त, एक्सरसाइज बाकी है हमारी, वो मुझे पता है, जो हम अगले सेशन में बिल्कुल कंटिन्यू करेंगे। लेकिन आज का सेशन का डी एंड करने से पहले आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ते इंपॉर्टेंट जानकारी जो कि है आपकी और हमारी वेबसाइट प्यारी के बारे में, ठीक है। तो वेबसाइट का नाम प्यारी नहीं है, इसको हम प्यार से क्योंकि रखा है हमने बनाया है इसलिए इसको हम प्यारी बोल देते हैं। तो देखिए आपको पता है हमारा यूट्यूब चैनल बहुत ही बड़ा परिवार है बहुत सारे स्टूडेंट्स का, है ना। और हर बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स किसी कारणवश अपने प्यार के, अपने जो काम के सेशंस हैं, अपनी जो पढ़ाई है उसको कंटिन्यू नहीं कर पाते, बिकॉज स्कूल में एग्जाम होते हैं, एक्टिविटीज़ होते हैं। फिर उनको लगता है कि अरे हमारे टीचर ने तो ये वाला सेशन बनाया नहीं, ऐसे कैसे हो गया, या टीचर गलत बात है, कमेंट करो टीचर को, मेल करो, व्हाट्सएप करो, टेलीग्राम करो। लेकिन ऐसा होता नहीं है, टीचर आपका सेशन बना के पहले ही अपलोड कर चुका होता है। वो तो समय की कहते हैं ना ट्यूनिंग नहीं मैच हो पाने के कारण कि आप तक वो जानकारी पहुंच नहीं पाई। तो उस समस्या का इलाज है कि आपको ढूंढना ही नहीं है यूट्यूब पे, उसका हमने अल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म आपको दे दिया है जहां पे आप आइए और आपके सारी कैटेगरीज को हमने बाइफर्केट कर दिया। आप जिस भी कैटेगरी के विद्यार्थी हैं उसके टैब पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उसके टैब पे क्लिक करेंगे तो आपको उस पर्टिकुलर सब हेड मिल जाएगा जहां पे आप अपनी क्लास चुन सकते हैं। उदाहरण के तौर पे आप कक्षा दसवीं के विद्यार्थी हैं, तो देखो दसवीं के सारे टीचर, साइंस की हमारी विभूति मैया हैं, मैथ्स के जितने टीचर जिन्होंने पढ़ाया है उनके पूरा कंटेंट है, हिंदी है, संस्कृत है, सब कुछ मिलेगा। और यहाँ पे बल्कि अगर आप अंदर आएंगे देखेंगे तो टीचर के जैसे आप नाम सेलेक्ट करते हैं और मतलब फोटो देखते हैं, आपको समझ में आता है कि यही आपके टीचर हैं। तो उनके जो भी कंटेंट उन्होंने पढ़ाया है वो एक सीक्वेंशियल ऑर्डर में अरेंज्ड है, किस चैप्टर में कितने सेशन बनाए हैं, किस सेशन में क्या टॉपिक कवर किया है, वो सब आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पहुंचिए, सेशन की लंबाई भी आप चेक कर सकते हैं अपनी प्लानिंग करने के लिए, और फिर वॉच नाउ के टैब पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप वॉच नाउ के टैब पे क्लिक करेंगे, ठीक इस तरीके से जैसे ये वीडियो खुल गया है वैसे ही आपके लिए भी वीडियोस ओपन हो जाएंगे। और ये वीडियोस सेम वही वीडियोस हैं जो कि आपके यूट्यूब चैनल पे उपलब्ध होते हैं। यहाँ पे अलग क्या हो जाता है, अलग ये होता होता है जनाब कि यहाँ ना डिस्टर्बेंस है, ना कोई एडवर्टाइजमेंट है, ना कोई ब्रेक है, तो विद्यार्थी का पूरा ध्यान अपनी पढ़ाई पर रहता है, तो वह आसानी से पूरी पढ़ाई कर पाता है। And with this we come to the end of our session. तो आपका जो फेवरेट चैनल है Magnet Brains, जहां पे आपको 100% फ्री एजुकेशन मिलता है फ्रॉम किंडरगार्टन टू क्लास ट्वेल्थ, उसमें आप पढ़ रहे थे मेरे साथ क्लास 10th दसवीं की गणित मैथमेटिक्स, जिसमें हमने सर्कल चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को कवर अप किया और साथ में कुछ एग्जाम्पल्स को बड़े ही शने शने स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया। आपने क्या करना है, आपने सारे एग्जाम्पल्स को एक बार दोबारा रिपीट करना है, सेशन को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, एंड यस वीडियो को शेयर भी करना है फ्रेंड्स एंड फैमिली के बीच। और हाँ, प्लीज़ अपना ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करें, stay home, stay safe, take care, bye, good day, see you soon, नमस्ते।